तमस्कार दोस्तो आज मैच है मेलबॉर्ण रेनेगर्स ओमेंज और हैवर्ड हैरिकंस ओमेंज के बीच इस मैच में हैवर्ड हैरिकंस ओमेंज ने टॉस जीत के पहले बैटिंग करने का फैसला किया है पहले बैटिंग करेंगे यहां पर तोбात कर लेते हैं में दोनों टीमों की एगर प्लेंग 11 की हम बात करें तो आप यहां पर पहले हम बात कर लेते हैं बाण हैबट प्लेंग 11 की यहां है वर्ट हैरिकन्स की प्लेंग 11 की तो यहां पर रूथ जॉंस्टन की अगर बात करें तो आज अपना पहला IP यहां पर WBBL मैच खेलेंगी और इनके बारे में उतनी कुछ हमें पता नहीं है मगर 18 साल उमर है और बहुत ही साइद आज प्लेंग 11 में सामिल किया गया है रॉथ जॉंस्टन को वो साइद यहां पर आज अच्छा परफॉर्म करेंगी उम्मीद करेंगे क्रिकेटर है और आपको बता दे कि इससे पहले रिचेल प्रिस्ट ने बहुत सारी WBBL में यह सात्वा एडिसेंड में यह इनका तिसरा टीम है पहले यह मेलबॉर्न रेनेगर्स के लिए भी खेल चुकी है सिदनी ठंडर्स के लिए भी खेल चुकी है अब जो है या पर Herbert Hurricanes Omen's की कप्तान है Herbert Hurricanes Omen's की तरब से इनुने 13 match खेले हैं 13 matchों में इनुने 354 run उन्के total 13 matchों में 354 run total बनाए है average काफी अच्छा, 35 का average से run बनाए है strike rate की बात करें तो 118 की strike rate से Rachel Priest बैटिंग करते हैं वो कप्तान है और playing 11 में भी सामिल है तो मिक्डु परेज की जियां दू परेज की तो रूप परेज जो है यह पहले 2020 में 2020 में ये हैवट हैरिकेंस की लाइम है और इस बार हैवट हैरिकेंज की भी हिस्स आहे है बहुती बड़िया खिलाडी है दूपरेज का ये 15 दूपरेज डाबलू बीबियल में अब तक 15 मैच खेल चुकी है और जबरदस्ट परफॉर्मार है साउथ अफ्रिकन है 32 साल उमर है और बहुती उंदा बैटिंग करते हैं इससे बाद बात करते हैं जो कि अभी प्लिंग 11 जो है दूपरेज रीचा गोस जी इंडियन क्रिकेटर है रीचा गोस अब जानते हैं कीपर है और भारत की जो ऑस्टलिया के खिलाप तीन टी-20 मैचेस खेले गया है उसमें उनका पारफॉर्मेंस एवरिज रहा है हम लोग इ इनका हैवर्ट हेरिकंस की तरफ से आज डाबलू बिबील में अपना डेविउ करने वाली है बहुत ही उंदा टी-20 केरिया है अगर बात करते है वालिंग करते हैं नर्पी इस्टेलेण बार्ड अस्तालियान किरिकेटर है और हमें उम्मीद है कि स्टेलिन बार्ग यहां पर जबर्दस्ता परफॉर्म करते भी नजर आएगी और आज भी यहां पर प्लेंग 11 की हिस्सा है स्टेलिन बार्ग तो भई हमारी साथ बने देजिएगा लाइक जरूर कीजिएगा और चैनल परदबे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजएगा थोड़ी ही देर में मैच स्टार्ट होने वाला है दूसरी तरह बात करते हैं निकोला कैरी की निकोला कैरी बहुत ही जबर्दस्त खिलारी है बैटिंग भी करती है साइधा बॉलिंग भी करती है और अच्छे और राउंडर है मॉलोनी भी आज अभी जो फिलाल मैचेस चल रहे हैं उसमें मॉलोनी नहीं दिखाई देरा है मगर बहुत ही अच्छी खिलारी है मॉली स्ट्रेनों मॉली स्ट्रेनों के उपर नजर रहेगी क्योंकि अच्छी बोलर है और हमें इस हरे के मैच में वे विकेड लेती है वैकर हुआ वैकर हुआ भी खास करके मेलबॉन रेनेगर्स के बीच साथ जब मुकाबला होता है वैकर हुआ काफी बहतरीन खिलारी है आठ मैचों में मेलबॉन रेनेगर्स के खिलाब इन्होंने 12 विकेट ले चुके है वेल म्यूनिक जानते हैं काफे टिमेंडस पॉर्म में है आस्टलिया के साथ जो भारत का T20 मुकाबला हुआ उसमें हरे के मैच में वेल म्यूनिक ने विकेट निकाले है यह थे हैबट हैरीकंस की प्लेंग 11 जो की आपकी स्कुन के सामने है और पांच मिनिट का बक्त है पांच मिनिट बाद मैच स्टार्ट होने वाला है और यहां पर पांच मिनिट बाद मैच स्टार्ट होने वाला है तो हमारे साथ बने रहे हैं जो भाई बने हुए हैं सभी को बोलेंगे दूसरी तलब हम बात करते हैं यहां पर मिल्बॉन्ड रेनेगर्स की जी हां मिल्बॉन्ड रेनेगर्स की बात करते हैं टॉप ओडर बैट्समन में माने जाती है रोड्री गेज, दूसरी तरह भर्मन, पीत कॉर, एक अच्छी और राउंडर है, और आपको बता दे, मॉली निक्स है, कंट्री, वेब, एलिन जोन्स, डाफिन, जेस डाफिन, वेरम, आप जानते हैं, वेरम किस तरीके से बॉलिंग करते हैं, और यहाँ पर आपको बता दे, मैदान पर खिलाडी आने के लिए तैयार है, डूली, लेसन, लेसन बहुती अच्छी खिलाडी है, यहाँ पर मिल्बॉन्ट रेनिगर्स के लिए, मिल्बॉन्ट रेनिगर्स की तरब से बहुती उंदा खिलाडी है, आपको बता द साथ में है Ellie Phil Corner and Holly Farling तो यह सारे खिलाडी है Ellie Phil Corner जो है आज अपना डेवियो करेंगी और मैदान पे मैदान पे हाजिर हो चुके है फिला खिलाडी मैदान पे हाजिर हो चुके है मैदान पे खिलाडी हाजिर हो चुके है और मुझे लगता है कि याँपन, देखना पड़ेगा की कौन आते हैं हेवर्ट हेरीकंस की तरब से याँपन डू परेज आ सकते हैं या रिचल पिस्ट मुझे लगता है याँपन किसके साथ ओपन करेंगे यह अब देखना होगा दोनों खिलाड़ियों में से कौन आते हैं ओपने के लिए तो भई हमारे साथ बने रहे हैं लाइक जरूर कीजिए और चैनल प्रतबर चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजेगा हैवर्ट हेरिकंस ने आज टॉस जीता है टॉस जीत के पहले बैटिंग करने का फैसला किया है और थोड़ी ही देर में यहां पर मैच स्टार्ट होने वाला है तो हमारे साथ बने रहेए दोनों टीमों के खिलाड़ी आ चुके हैं मैदान पे ओपेन करने आए है आपके बतादे ओपेन करने आए है रिचल प्रेस्ट जी हां रिचल प्रेस्ट आए है ओपेन करने के लिए और 118 की यहां पर हायस्ट WBBL में इनका हायस्ट जो स्कोर है वो 92 है Chanel एक 92 और 183 दोजार बीस में ninोंने 92 रन बनाये थे और रीचिल परिस्ट के साथ यहाँ पर मौजूद है आपको बताते हैं यहाँ पर रीचिल परिस्ट के साथ कौन खेलाडी मौजूद है देखना होगा बैर रिचल पिश्ट्र के साथ open करने के लिए कौन आये हैं तब हमारी साथ बने रहे हैं लाइक कर ज़रू कीजिए और रूत जॉन्स्टन जी हां रूत जॉन्स्टन आये हैं open करने के लिए आपको बसाते याँ पर मैच स्टार्ट होने जा रहा है और रूद जॉन्स्टन और रिचल प्रीस्ट ये दूनों आये है है वाट हैडिकन्स की तरब से ओपन करने के लिए बोलर जी हाँ याँ याँ पर आ चुके है बॉलिंग डालने के लिए पहला गेंद डालने के लिए था यार पहला गेंद राइट आम ओबर दो विकेट बॉल आलता हुआ इस बार आपस टाइम से थोड़ी सी कट हुई बॉल सीद आव विकेट कीपर की दस्ताने में कोई रन नहीं डॉड बॉल होता हुआ साथ बने रहें लाइक जरूर कीजेए और चानल प्रदबर चानल को सबस्क्राइब पर जरूर कीजेगा पहला गेंद हो चुका है पहली गेंद पर कोई रन नहीं आए जी हाँ पहली याँ पर हॉली फारलिन आये हैं औली फारलिन आए हैं बॉलिंग डालने के लिए पहला गेंद काफी बढ़िया तरीके से किया है फिर से बार बॉलिंग करने के लिए तयार इस बार आपस्टाम पे बॉल कट कर दिया है बॉल को कवर किती था में कोई रण नहीं मिलेगा डॉट बॉल होता हुआ तो भाई आज जो है उम्मीद है कौन जीतेगा है भाई देखते हैं इस ओबर की दूसरी गेंद हो चुका है दूसरी गेंद पे कोई रण नहीं बने है डॉट बॉल लगाता है डॉट बॉल कहलता हुआ यहाँ पर रिचल प्रिस्ट देखना होगा कि आज रिचल प्रिस्ट अपना वो पुराना फॉर्म जो है दोजार बीस में इनके बल्ले से आई थी 92 और 83 का दो अच्छी पाड़ी आई थी उस मैच में आज भी यहाँ पर वापस कर पाएंगे कि नहीं फिर से बार बॉल इस बार थोड़ी सी हलकी सी अच्छी गुल्लेंद की बॉल थी हाँ में खेल दिया है बॉल बैट का किनारा लिया चला गया यहाँ पर थार्ड मेंड की तरफ सिंगल लेता हुआ और इसी सिंगल के साथ स्कोर जो है दीर दीर बढ़ता हुआ एक रन बन च क्या करता है क्योंकि भाई लाइक जरू करो लाइक का मतलब है सपोर्ट सपोर्ट जरू करो यहाँ पर जॉंसन रूथ जॉंस्टन सामना करेंगे फारलीन की गेंद का राइट आप ओबर दुगेट बॉल डालता हुआ डान हैट के खिलाडी को इस बार गुल्लेंद की बॉ पार खाने के बाद बहुती नीची रही और बॉल को खेल दिया कवर की दी सामय कोई रन नहीं में लगा डॉट बॉल होता हुआ बैतर इन गेंद बाजी स्लो बॉल आप जानता है कि टी 20 में स्लो बॉल काफी मातो रखते हैं तो चार गेंदे हो चुके हैं चार गेंद के ब बॉल था बॉल को खेल दिया सीधा बॉलर के पास है कोई रन नहीं में लगा लगाता है अची गेंद बाजी करता हुआ फारलीन और लंबे कद के खिला रही है और राइडम बॉलिंग डालते हैं फारलीन के बारे में उतना कुछ पता नहीं है अपना डेब्यू बैंच खे पहली हाप में मुझे लगता है फिर से बार राइडम ओबर दो विकर बॉल लाता हुआ इस बार अपस्टन पे बॉल था कट कर दिया बैट खेल दिया बैकवर्ट पॉइंट के तरह फिल्टर बहुत है वहाँ पार सिंगल मिलेगा और इसी सिंगल के साथ ओबर की समापती पहली ओबर के बार स्रिप दो रणबन है और कोई स्लो इस्टन पहली ऑबर में बहुती स्लो इस्टन रहा और फारलिन अपनी डिवीं मैच में बहुती बहतरीन बॉलिंग किया तो चलिए देखते है इस बार अर मुझे लगता है फिर से बार डू परेज या पर और रिचल प्रिस्ट एंड जॉन स्टन ये दोनों खिलाडी आज ओपेन करने आए हैं हैवट हैरकंस ओमेंस की तरब से हैवट हैंकन ओमेंस ने आज टॉस जीत के पहले बैटिंग करने का फैसला किया और मुझे लगता है कि बॉल जो है थोड़ा सा लेट आ रहा है बले पे अब देखना होगा फॉल कॉर्णर आया है बॉलिंग डालने के लिए राइट आम मीडियम फास्ट बॉल डालता है ये भ लेगा सिंगल लेके या पारर रूत जांस्टन ने स्ट्राइकर रोटेट करते बेट डूफ या पारर बैटिंग दिया है रिचल प्रिस्ट को एक ओबर एक गिंद हो चुके हैं एक ओबर एक गिंद के बाद तीन रण बने हैं रिचल प्रिस्ट जो कि थोड़े से जो है थोड़े से उनका जो है देखना होगा आज जे क्या करते हैं क्योंकि थोड़े से जो है सरीर थोड़े से भारी हो गया है और देखना होगा कि आज क्या करते हैं कैप्तान है इस टीम के बैटिंग करता हुआ राइट आम अबर दो गिर बॉल लाता हुआ इस बार ओ मिडिल स्टेम का बॉल बहुती स्लोवर बॉल था कोई रणने इस बॉल आरे साथ बने देज़ेगा लाइक का जरू कीज़ेगा और चैनल पर दो बच चैनल को सब्सक्राइब पे जरू कीज़ेगा बहतरीन मैच होता हुआ यहां पर नजर आ रहा है पहला मैच थोरा सा दिक्कत हो गया था उसमें 11 ओवर का मैच रहा था मगर आज टाइम से मैच सुरू हुआ है और उमीद है कि पूरी मैच होने वाला है फिर से गबार बॉलिंग करता हुआ फॉल कारणर राइट डाम ओवर दो विगेट इस बार पटकीवी गें थी सॉट बॉल डाला था बॉल को खेल दिया है इस बार डिप बैकवार्ट पॉइंट की तरह फिल्डर ने दबर दस फिल्डिंग किया है सिंगल लेता हुआ और इसी सिंगल के साथ इसकोर जो है दीरे दीरे बढ़ता हुआ चार रन बन चुका है एक ओबर तीन के दो के बाद एक ओबर तीन के दो के बाद चार रन बन है आज बहुत सारे खिलाडियों ने अपना डेब्यू क्याप पहना है और जुसमें से भारत के दो खिलाडी मेलबॉन रेनेगर्स के तरफ से वो भी सामिल है और यहापर फॉल कर्डनर बॉलिंग करता हुआ राइटम ओबर दो विगेंड इस बार जॉंस्टन को इस बार फिर् साही पर नहीं आ रहे है सिंगल मिलेगा हावा पर बहुत देर तक बॉल था और दो रन लेता हुआ रूद जॉंस्टन और इसी दो रन के साथ इसकोर जो है छे रनों तक पहुँच चुका है एक ओवर चार गेंदों के बार चलिए देखते हैं आज क्या लगता है आपको पर देखते हैं रूद जॉंस्टन है स्टाइक पर डाइने हाथ के खिलारी को ओबर दो विकेर बाल करता हुआ वा फॉल कॉर्नर डेबियू मैच कर खेलता हुआ इस बार फिर से एक बार यह और कार्ट डालने के कोच सीज मगर फुल टॉस बाल को खेल दिया है कवर की दिस जो अपना डेबिउ मैच खेल रही और जो मिलबॉर्ड रेनेगेट्स को क्या है कौन सी बोलर जो है यहाँ पर ब्रेक्थ्रू दिला पाती है क्या लगता है बाई कॉमेंट करके मैं ज़रू बता है फिर से बार राइट आम ओबर दो रिकेट बॉल लगता हुआ इस बार पठकीवी गेंट स्लोवर बॉल था बॉल को खेल दिया बैक ओट परंट की तरह फिर से एक बार और इसी बार सिंगल लेता हुआ पर सिंगल लेते हुआ इस ट्राइक को रोटेट कर रहा है बड़ा सोट जेप नहीं लगरा है तो यहाँ पर लगाथार स्ट्राइक को रोटेट करते हुआ स्कोर जो है दो ओबर के बाद हैबड हैरिकन्स ओमन का स्कोर साथ रण बन चुकए है आज देखना होगा कि हैबड हैरिकन्स पहले बैटिंग करते वे, कितने रण बनाता है WBBL का सेवंथ एलिशन का ये दूसरा मैच है जो कि पावर प्ले के दौरान इस मैच में कितने रन बनते हैं पावर प्ले छे ओवर का है और इस छे ओवर में कितने रन बनते हैं क्योंकि ये दूसरा मैच है और इस मैच पूरा होने का असान हमें दिख रहा है बने रहिए भाई, मिल्बॉर्ड रेनेगेट्स के कप्तान मॉलिनेक्स है और इस ओबर के पहली गेन इस ओबर के पहली गेन, थोड़ी से अपस्रेंब बेबॉल था कट कर दिया है, बैकवड पॉर्ण की तराफ इस बार बॉल गैब में खेल दिया है, चार रन के लिए बहुत ही उंदा सौट यहां पर रूथ जॉन्स्टन का पहला मैच खेलते वे, रूथ जॉन्स्टन ने कापिब धमाकेदार स्टार्ट किया है पहला चौका इस मैच का और इसी चौके के मदद से मिल यह पर है बर्ट हैरिकेंस ओमेंट का स्कोर जो है वो 11 रन बन चुके है भाई क्या लगता है कॉमेंट करके में जरूर बताईए तो फिर से बार बॉलिंग के लिए तैयार इस ओबर की दूसरी गेंदर डॉड बॉल होता हुआ और दो ओबर दो गेदे हो चुके हैं दो ओबर दो गेदो के बाद स्कोर जो है 11 रन बन है विदाओ टेनी लॉस तो फिर से एक बार बॉलिंग करता हुआ इस ओबर की अगली गेंद मॉलिनिक्स जोकी कप्तान है इस ट्रीम के और उन्दा परफर्मार है बॉलिंग करता हुआ फार्लिंग इस बार आपस्टेम पे बॉल था गैप में खेल दिया है चार रन फिर से एक बार मिल जाएंगे ये लगा ता दुसरा चौका ये लगा ता दुसरा चौका इस ओबर का दो गेंदो पे दो चौके तीन गेंदो पे दो चौके लगा चुके है बहुती बढ़िया खेल खेलता हुआ रूथ जोनस्टन और इसी चौके के साथ स्कोर जो है दो ओबर तीन गेंदो के बाद 15 रन बन चुके है दो ओबर तीन गेंदे हो चुके है तो देखना होगा भाई पहला लाइक जरूर आजाना चाहिए लाइक जरूर कड़े और चैनल पर दो चैनल को सबस्क्राइब जरूर कड़े फिर से एक बार बॉलिंग करने के लिए यार याप पार फारलिंग राइडाम ओबर दोगर बॉलर था वार रूत जानसन का इस बार स्लो बॉल था मिलिलिस्ट रैम का बॉल थोरी सी उचाल के साथ बॉल को खेल दिया सीधा बॉलर के पास कोई रन नहीं मिलेगा तो हमारे साथ जो भाई जुरो है तैंकिज सो मज भाई लाइक करके सपोर्ट करने के लिए इसी तरह भाई like करो और सपोर्ट करो भाईको तो जिनोंने अभी तरह लाइक नहीं किया भाई सभीको भाई जरूर करो आज क्या लगता है कितने रन बढ़ेंगे हेबर Tiffany आंखाम का कमेंट करके हमें जरूर बताईए बाई रोत जॉंस्टन बैटिंग करता हुआ तेरा रनों की स्कोर पे सामना करेंगे इस बार फार्लिंग की गेंद ओबर दो विकेट बाल डालता हुआ इस बार लेपेर की तरफ बाल क्या था लेपेर बाल था खेल दिया डीप मिड विकेट की तरफ माइदान चार रनों के लिए बहुती उन्दा सौट बहुती उन्दा सौट डीप मिड विकेट में कोई फिल्टर माजूद नहीं था उसी का फाइदा उठाया बहुती बैतर इन सौट इस बार थोड़ी सी यॉर्काट डालने की कोशित कहता बाल थोड़ी सी लेग स्टेम पे पीछ हुई और उसका पूरी भरफूर फाइदा उठाया रूथ जॉंस्टन ने आज डेबियू कर रहे है रूथ जॉंस्टन हैवट हरिकंस की तरब से और अपने डेबियू मैच में अब तक 17 रनों की स्कोर पे बैटिंग कर रहे है दो ओबर 5 गेंद हो चुक है दो ओबर 5 गेंद के बाद स्कोर 19 रनों तक पहुचा दिया है आखरी बॉल है इस ओबर का और सामना करेंगे फिर से एक बार रूथ जॉंस्टन अच्छी गेंद स्लोर बॉल था खेल दिया है कवर की दिसा में कोई रन नहीं भी लगा डॉट बॉल होता हुआ ओवर की समाप्ती 3 ओवर खताम हो चुक है 3 ओवर के बाद 19 रन विदाउट एनी लॉस तो भाई अमरे साथ जो भाई बने हुए हैं अगले ओबर कौन करेगा यह देखना होगा कि कप्तान मॉलीनेक्स जिस तरीक जिस अंदाज से यहाँ पर हवाट हरीकन्स ओमेन ने स्टार्ट किया है अज देखना होगा कि कौन है जो यहाँ पर बॉलिंग करेगे पहला ब्रेक्थू दिलाते हैं मिल्बॉर्ण रेनेगेट्स को मॉलीनेक्स किसको देखके बॉलिंग करवाता है अगला ओबर यह देखना होगा फालिंग ने दो ओबर डाले हैं दो ओबर में 14 रन दे चुके हैं क्या आप फिर से एक बार काफी अच्छी बोलर इनके पास है मॉलीनेक्स खूद अपने बॉलिंग करते हैं जी हां देखिए मॉल्लिनेक्स खूद आये हैं बॉलिंग डालने के लिए जीनोन बॉलिंग करता हुआ और सामना करेगे इस बार रिचल पिस्ट और इस बार बॉल गो लेक स्टैम पे पीच्छी दो रन की कॉल है मगर यहां पर सिंगल ही मिलेगा और इसी सिंगल के साथ स्कोर जो है धीरे धीरे बढ़ता हुआ 20 रनों तक पहुंच चुका है तो सभी भाई और दोस्तों को मैं बोलूंगा भाई लाइक जरूर कड़े लाइक का मतलब होता है सपोर्ट जरूर कड़े और च मॉलिनेक्स का लेफ्ट आम बॉल मिली स्टेम्प पे पीछ वी थोड़ी सी लेग स्टेम्प की तरफ मुड़ी थी बॉल को खेल दिया इसकोयल लेक की तरफ कोई रन ने मिलेगा डॉट बॉल होता हुआ तो अच्छी गेंग बाजी चल रही है यहाँ पर मॉलिनेक्स का कप्तान खुद अपने हाथ पे बॉल लिया है क्योंकि पिछला ओबर जो बॉल किया था फिर से अगबार लेफ्ट आम ओवर दे विकेट बॉल लाता हुआ स्लोर बॉल पटकीवी गेंथी थोरा सब स्वाट फाइनले की जिसा में खेल दिया है सिंगल लेता हुआ और इसी सिंगल के साथ धीरे-धीरे स्कोर जाय तीन ओवर तीन गेंदों के बाद स्कोर 21 रनों तक पहुँच चुका है हैवर्ड हरीकन्स ने आज टॉस जीत के पहले बैटिंग करने का फैसला किया है और बैटिंग करते वे अब तक तीन ओवर तीन गेंद खेल चुके हैं और 21 रनों की स्कोर बना चुके है मॉलिनेक्स काफी बहतन खिला लिए है और हैवर्ड हरीकन्स की या पर मेलबर्ण रिनेगेट्स की कैप्तान है आज देखना होगा की मॉलिनेक्स क्या यहाँ पर विकेट निकाल पाती है की ने अगर यहाँ पर रन पर रोक लगा नहीं है तो एक विकेट जबूर चाहिए मॉलिनेक्स के लिगें इस बार फुल टॉस डेलिवरी बाल को खेल दिया है एक्स्टर कवर की दिसा में सिंगल मिल जाएगा और इसी सिंगल के साथ ओवर की समापती चार ओवर खतम हो चुके हैं चार ओवर के बाद स्कोर जो है हेवर्ड हेरिकेंस ओमेंस ने टॉस डितके पहले बैटिंग करने का फैसला किया है और पहले बैटिंग करने आई डेब्यू करने वाले रूत जॉंस्टन एंड रिचल प्रिस्ट रिचल प्रिस्ट बहुती पुराने खिलाड़ी है और बहुती अच्छी खिलाड़ी है तो भाई हमारे साथ बने रही है रिचल प्रिस्ट थोड़ा सा इनका जो है एज जादा हो गया है 36 years old है और देखना होगा कि आज क्या करते हैं काफी अच्छा इनका जो T20 केरियर है 75 में टोटल T20 केरियर में बात कर रहा हूँ WBL की नहीं T20 केरियर में 873 रन इनके नाम है और एवरेज काफी थोड़ी सी खराब है मगर आज देखना होगा कि क्या करते हैं तो चलिए देखते हैं नया बोलर आया है विरहम जी हाँ ये भी काफी कबाल के बोलर है T20 में इंडिया के खिराब जबरदस्त परफॉर्म किया था विरहम और डाइने हाथ की बोलर है इस बार आगे निकल के आए या पारेट बॉल हाँ में है और जी या बहतरिन कैच ओहो कैच ड्रॉप हुआ है यहाँ पर मुझे लगता है हर्मन पित कॉर ने कैच मिस किया है भई एक्स्टर कवर की डीप एक्स्टर कवर में फिल्डर मौजूद थे हर्मन पित कौर और यहां पर मुझे लगता है कि हर्मन पित कौर जो है यहां पर कैच छोड़ा है जी हां हर्मन पित कौर ने यह कैच छोड़ा है कैच ड्रॉप हुआ है वो भी रूथ जॉन्स्टन का थोड़ा सा चोट लगा है यापर हर्मन पीत कौर को और इसके बज़े से मैच रुका हुआ है जी हाम कैच लेने के टाइम हर्मन पीत कौर को थोड़ा सा चोट लगा है और प्रेयर जो है थोड़ा सा इंजियोड है हर्मन पीत कौर यहां पारप उनकी जो है डक्टर को बुलाया गया है देखना होगा कि कितनी जल्दी ठीक होती है और मैदान पे आती है फिल्डर इंजियोड है और 4 ओवर एक गिंदों के बाद हेरी कंसोमन की स्कोर जो है वो 24 डन एक विकेट यहां पारप देखना होगा कि 4 ओवर एक गिंदों हो चुके है तो भाई हमारे साथ बने रही है लाइक का मतलब बता है सपोर्ट जरूर कीजिए और चैनल पर दो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और उसकी बज़े से जो है यहां पारप खेल को थोड़ा सा रोका गया है क्या लगता है आज कौनसी टीम यहां पारप जीतिएगी कॉमेंट करके हमें जरूर बताइए और कम से कम यहां पार लाइक जरूर कड़े लाइक का मतलब होता है सपोर्ट सपोर्ट जरूर कड़े हर्मन पित काउर मैधान से बाहर जाता हूआ मगर मैधान से बाहर जा रही है तो भई अमारे सत्राथ बने रही है ये हर्म तो भाई बने रहे ये फिर से एक बार बॉलिंग करने के लिए आये है वेर हम और सामना करेंगे इस बार रिचल प्रिस्ट रिचल प्रिस्ट सामना करेंगे वेर हम की गेंद का तो भाई लाइक जरू करें लाइक का मतलब बता है सपोर्ट सपोर्ट जरूर करे वह रहां बॉलिंग करता हुआ राइट आप ओवर्द विकेट बॉल करता हुआ रिचल प्रिसको रिचल अपस्टेम पे बॉल खेलने की कोशीजी नहीं की बॉल को सीध विकेट कीपर की दस्ताने में गई वाइड बॉल का इसा राम प्यार का और अपर बॉलिंग करने के लिए तैया जी हा फिरसे एक बार बॉलिंग करने के लिए तैया और इस बार लेक्सटेम्प के बाहर वाइड बॉल, फिर से लगातार ये दो गेंद दो वाइड डालिया है वर हम ने थोरा सा दिसा से बटके और लेक स्टैंप बॉल डालता हुआ रिचल फिर स्टाइक पर सामना करेंगे वाइड हम की गेंड वहरम की फिर सेक बार फ्लाइटेट गेंद बॉल को खेल दिया है, डिप इस आपर मिड विकेट की तरफ, फिल्टर मौजूद है, एक ही रन मिलेगा और इसी एक रन के साथ इसकोर जो है 28 तक पहुच चुका है, चार ओबर दो गेंदो के बाद, तो भाई जिनो ने भी तक ल जरू करें, लाइक का मतलब होता है, सपोर्ट सपोर्ट जरू करें, चार ओबर दो गेंदो के बाद, हैवर्ट हैरिकन सोमन का स्कोर जो है, वो 28 रन बने है, फिर सेक बार रिचल यहाँ पर वेर हम बॉलिंग करता हुआ, और स्टाइक पर है रूट जोंस्टन, जो की 20 रनो मिलेगा, डॉट बाल होता हुआ, तो अच्छी गेंद बाजी के साथ, अच्छी बल्ले बाजी, रूट जोंस्टन की तरफ से देखने के लिए मिल रही है, तैंक यू सो मच भाई, लाइक करके सपोर्ट करने के लिए, इसी तरह भाई, लाइक करो और सपोर्ट करो भाई को चार ओबर तीन के लिए हो चुक है, फिर से एक बार उपस्टन पे बाल कट किरने की कोशिस, और यहाँ पर बहतरीन कैच लिया गया है, जूट जंस्टन जो की बहतरीन खेल रहे थे, और इस बार पहला विकेड गिरता हुआ, तो इसी ओपस्टन पे बाहर बाल था, इस पर कट किया था, पॉइंट की दिशा में, और बार बैकपूट में जाके खेला था, पॉइंट की दिशा में, और बहतरीन कैच, पॉइंट में फिल्डर खड़े थे, तीस गज के दारे के अंदर, और यहाँ पर पहला विकेड गिरता हुआ, वह हम की गेंद पे, रूथ जॉन कैच लेने वाला खिलाडी है, स्मित जो की सब्चिट्यूट फिलियर है, उन्होंने कैच लिया, सब्चिट्यूट फिलियर ने कैच लिया है, स्मित, एम स्मित, और सब्चिट्यूट फिलाडी, एम स्मित ने पॉइंट में फिल्लिंग कर रहे है, और डू परेज, डू पर नेक्स्ट बैट्समैन है वाट हैरिकन्स की तरफ से डू परेज आए है ने बैट्समैन सामना करेंगे बाई ओएर हम की गेंद का इस ओबर केंद लिग गेंद और सामना करेंगे डू परेज तो चलिए देखते हैं राइट आप ओवर दो विकेर बॉल करता हुआ इस बार थो यह आखरी बॉल है इस ओबर का और इस बॉल का सामना करेंगे डू परेज और बॉलिंग करेंगे वहरा राइट आप ओबर दो विकेर फ्लाटर गेंद ऑप स्टेम पे बॉल था फिर से एक बार बहुत ही बॉल को जाने दिया सीदा विकेट कीपर की ग्राप्स में कोई रन नहीं डॉट बॉल होता हुआ ओबर की समापती और एक ओबर है पावर प्ले के और प्ले के दौरान किदने रन बनते हैं देखना पड़ेगा 28 रन बन है एक विकेट के लुकसान पे 5 ओबर के बाद और एक ओबर है पावर प्ले का और यह पावर प्ले का आखरी ओबर कौन डालने आएंगा क्या मौली नेक्स आएंगे बॉलिंग डालने के लिए क्योंकि पहला breakthrough वोयर हम ने दिला दिया है और मैंने आपको बताये था कि वोयर हम बहुत ही उंदा बॉलिंग करता है पिछली जो T20 तीन T20 सिंखला खिला गया है इंडिया ओमेंस के खिलाब उसमें तो गएर हमने बहुत ही जबरदस्त परफॉर्म किया है तो भई हमाले साथ बने रही है लाइक जरूर कीजिए और चैनल प्रतबर चैनल को सब्सक्राइब पे जरूर कीजिएगा बैतरी ने मैच होता हुआ तो भई बने रही है लाइक जरूर कीजिएगा और चैनल प्रतबर चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा इस बार रिचल प्रिष्टर स्टाइक पे सामना करेंगे इस बार आपस्टैम पे बॉल था कट कर दिया है बैक ओर्ड प्रंट की तराफ सिंगल लेता हुआ और इसी सिंगल के साथ इसकोर जो है पांच अबार एक गेंद हो चुका है पांच अबार एक गेंदो के बाद इसकोर जो है दीरे दीरे बढ़ता हुआ 39 रन एक बिगट के लुक्सान पे बॉलिंग कर रहा है फेल कॉर्नर पहली ओबर थोड़ी सी जो अच्छी बॉलिंग डाले थे और इस पार देखना होगा फिर से दोबारा एटेक पे बुलाया गया है फॉल कॉर्णर को फॉल कॉर्णर जो की मीडियम फेस्ट राइटा मीडियम फेस्ट बॉलर है फिर से बार बॉलिंग करता हुआ इस बार डू परेज डू परेज मीडिल स्टेम का बॉल गैप में खेल दिया है फिल्डर भाग रहे है एक्स्ट कवर की जिसा में और आक्री का बाउंडर लाइन और और शिल्डर बॉल को रोका गया है इस मैदान का आउट फिल्ड जो है स्लो आउट फिल्ड है और यहां पर दो रन जरूर मिला है मगर मिस्ट हुआ था और उसी का फाइदा उठाया और इसी दो रने के साथ इसकोर जो है 31 रन 5 ओबर 2 गेतों के बाद तो भाई लाइक ज़रूर करें और थैंकियो सो मज भाई लाइक करके सरपूर करने के लिए लाइक करो और चैनल पर तो भाई चैनल को सब्सक्राइब करो डू परेज फिर से बाद सामना करेंगे इस बाद थोड़ा सा पटकाव गेंता सौकाब लेंग बाल बाल को बैट का किनारा लिया पॉइंट की दिसा में गई है सिंगल लेता हुआ और इसी सिंगल के साथ इसकोर जो है दीरे दीरे 32 रनों तक पहुच चुका है एक विकेट के लुकसान पे और सामना करेंगे रिचल प्रिस्ट देखना होगा क्या रिचल प्रिस्ट और डूपरे जो दोनों ही सीनियार खिलाड़ी है वो क्या आज इस जो यहां पर हैवाट हरिकन्स का जो सुरुवात हुआ है उसको बरकरार रखते हुए कम से कम देखना होगा क्या आउट फिल बहुत स्लो है बॉल थोड़ी सी रुक के बैट पे आ रही है अब देखना होगा कि इसका फाइदा उठा पाते हैं के लिए फिर से एक बार राइड़ाम उबर दोगर बॉल करता हुआ इस बार लेक्स टेम पे बॉल था खेल दिया डिफाइन लेक की तरफ कोई फिल्डर मौजुद नहीं है चार रन मिल जाएंगे बहुत ही उंदा सौट या पार रिचल पिस्ट का खड़े-खड़े सौट को खेल दिया था बॉल के लिए वेट किया जानते हैं बहुत सिनियर के लिए रिया यहां पर अभी तक उनको इंजूरी लेके कोई अपडेट नहीं आया है मगर हर्मन पित कौर या रोडरी गे जिन दोनों में से कोई इंजूर है हर्मन पित कौर मैदान पे तो दिखाई नहीं दे रहा है तो मतलब वो साइध इंजूर है कैच लेने गया था और इंजूरी उतनी खास नहीं है और यहां पर मुझे लगता है कि जो भी इंजूर है वो बहुत ही जल्द मैदान पे आ जाएंगे तो भई हमारे साथ बने रही है छे ओबर हो चुका है छे ओबर में 36 रखमन है एक विकट के लुकसान पे तो भई हमारे साथ बने रही है लाइक जरूर कीजिए और चैनल प्रतबाई चैनल को सब्स्क्राइब जरूर कीजिएगा और अपना देखना होगा कि इसका निक्स्ट मैच जो है सिद्नी ठंडर्स और एडिलेट स्ट्राइकर्स के बीच है वो भी मैच काफी एहम हो जाता है काफी रोचक हो जाएगा कि तीसरा मैच है जो की इसके बाद वाला मैच है डवलू बी बी एल का और फिर से एक बार वहर हम आए हम बॉलिक डालने के लिए राइट आम ओबर दोगेट बॉल लागता हुआ इस बार डू परेज को सीधा बल्ले से खेल दिया है बोलर के पास कोई रन नहीं मिलेगा तो भई हमरे साथ बने रहे हैं लाइक जरूर कीजिए और चैनल पर दबाद चैनल को सब्सक्राइब पर जरूर कीजिएगा इस बार आप स्टैम पे बाल काट कर दिया है डू परेज काफी सीनियर किलाडी है दोनों सीनियर किलाडी जी हाँ दोनों सीनियर किलाडी डू परेज एंड रिचल पिस्ट मैदान पे बने हुए हैं हैवाट हैरिकन्स ओमन की तरफ से तो भई हमरे साथ बने रहे हैं जरूर कीजिए और चैनल प्रतबर चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और दिकर बॉल करता हुआ उस्टम पे बॉल कट करने की कोसिस मगर पॉइंड में जबरदस्ट फिल्डिंग तीस गज़ के दाइरे का नदर बॉल को रोका गया कोई डर नहीं मिलेगा डॉट बॉल होता हुआ तो भाई अमरे साथ बने रहीएगा लाइक कर जरूर कीजिएगा और चैनल प्रतबर चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा 22 आड ने मैच होता हुआ तो भाई जिनों ने भी तक लाइक कर नहीं किए भाई इस बार काफी परेशान कर रहा है यहां पर डू परेज को वेरहम की गेदवाजी पे थोरे से परेशानी में डू परेज लगातार फ्लाइटेट गेंद खिला रहा है और इस बार रिवर्स उप करने गया था फिर से बार बॉलिंग करता हुआ राइट आम ओबर दो गेड़ इस बार फ्लाइटेट गेंद बैक पूट में गया है कट कर दिया है बॉल को पॉइंट के दिसा में मगर इस बार भी गैब निकालने में कामियाबी नहीं मिले है कोई रन नहीं मिलेगा डॉट बाल होता हुआ आख्री बॉल है इस ओबर का और इस ओबर की आख्री गेंद पार सामना करेंगे इस बार डूप परेज तो भाई बने रही है हमारे साथ फिर से बार बॉलिंग करता हुआ राइट आम ओबर दो गेड़ और इस बार लेक स्टेमपे बॉल पैर्ट पर लगी और यापर आउ दो परेज वह रहम की फ्लाइट गेंथी और मिलिलिस्टेम पर बॉल था थोड़े सा उचाल था तो या पर उचाल के बज़े से थोड़ा से दिक्कत हो सकता था मगर अमप्यार ने कोई गलती नहीं किये आउट देने में और इसी के साथ दूसरा विकेट गेड़ता हुआ दो परेज श्रीप 10 गेंगों पे 5 रन बनाके आउट होए हैं वह रहम का ये दूसरा विकेट तो भई हमारे साथ बने रहेगा दो विकेट चले गए हैं 38 पे 7 ओबर के बाद अब देखना होगा कि जिस तरीके से यहां पर स्टार्टिंग किया था रूत जॉनस्टन आउट होने के बाद डू परेज भी कम ज्यादा देर तक नहीं रह पाए और वो भी आउट होके पैबिलियान चलते बने अगला बैट्समें कौन आने वाला है ये देखना होगा तो हमाले साथ बने रहेए बाई लाइक जरू कीजिए लाइक का मर्दब होता है सपोर्ट सपोर्ट जरू कीजिये और चैनल परदबाई चैनल को रीचा गोस इंडियान खिलाली रीचा गोस आया है बैटिंग करने के लिए जी हां रीचा गोस आया है उपर की क्रम में लाया हैं रीचा गोस को फिर से बार इस बार सामना करेंगे रिचल प्रिस्ट इस बार फ्लाइटर गेंद यॉरकाट डालने की कोशिस बहुत ही बहतरिन तरीके से ड्राइब कर देश को कवर की दिसाबे कोई दर नहीं में लगा डॉट बॉल होता हुआ तो बही पहला गेंद था यहाँ पर ली सॉन का कारली ली सॉन जो की काफी बहतरिन खिलारी है मेरी हिसाब से और देखना होगा कि आज कारली ली सॉन क्या करता है फिर से बार राइट आप ओवर देविके रपॉल करता हुआ इस बार गेप में खेल दिया है गेप मिलता हुआ बैकवाट पॉइंट की तरह फिल्डर भाग रहे है दो रन अलाम से नहीं यहाँ पर सिंगल मिलेगा और इसी सिंगल के साथ स्कोर जो है 49 रन दो विकट के लुकसान पर बन चुका है रिचा गोस जो की आज रिचा गोस जो इंडिया के साथ वस्टोलिया का T20 मुकाबला हुआ था उसमें रिचा गोस की बल्ले से उतने खास रन नहीं हुए आए सेगंड T20 में थोड़ा बहुत रन रिचा गोस के बल्ले से आये था मगर उसके बाद रीचा गोस की बल्ले से और कोई रन हमें देखने के लिए नहीं मिलाता तो आज देखना हुआ कि यहाँ पर क्या करते हैं रीचा गोस काफी अच्छे खिलानी है और भारत के लिए विकेट कीपिंग करते है सामना करेंगे रीचा गोस इस बार हाओ में खेल दिया था बाल को एक्स्टर कवर की जिसा में फिल्टर मौजूद है सिंगल मिलेगा और इसी सिंगल के साथ धूरा सा जो है पेस से मात का गया था और बल्ला जो है पहले चला दिया था उसके लिए बाल बहुत देड तक हाओ में जरूर ता मगर फिल्डर नही थे, तोसकिसमत रही यहां पर, और मुझे लगता है कि, हाँ जी हाँ हर्मन पित कॉर इंजोड है और मैदान से बाहर है, हर्मन पित कॉर जो है यहां पर बाहर है मैदान से, और यहाँ पार रिचल प्रेस ने खेल दिया इस्टेट बोलर के उपर से 6 रणों के लिए बहुत ही बैतर इंसौर्ट और इसी चोके के साथ भी यहाँ पार 7 ओबर 5 गेंदों के बाद 44 रण दो विकेट के लुकसान पे तो हर्मन पित कौर जो है थोड़ी सी इंजोड है और उसके लिए माइदान से बाहर है और उनकी जगा पे स्मीट फिल्डिंग कर रहे है एम स्मीट फिरस एक बार रिचल प्लिस सामना करेंगे राइट आम ओबर दो के बॉल दालता हुआ लिसंक गेंद इस बार फ्लाइट ग फिरस एक बार खेल दिया है और उन चे रनों के लिए ये ओन दर रो है ओन दर रो है चार रही या छे है देखना होगा चार दिया गया है मगर मुझे लगता है ओन दर रोप है तो ये क्या होगा इसको चारी दिया गया है जिहां आमप्यार ने इसको चारी दिया है फोर रन जिहां बहुती उंदा सौट चार रनों के लिए और इसी चौके के साथ स्कोर जो है धीरे धीरे बढ़ता हुआ बन चुका है भई बने रहे हमारे साथ लाइक जरूर कीजिए और चैनल पर दो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा बैतर लिने मैच होता हुआ आठ ओवर कंप्लेट हो चुके है आठ ओवर के बाद स्कोर जो है या प्रारब 48 रन दो विकेट के लुकसान पे इस ओवर में दो दो चौके लगाया है रिचल प्रिस ने तो भई लाइक जरूर करें लाइक का मतलब होता है सपोर्ट सपोर्ट जरूर करें आठ ओवर के बाद स्कोर जो है या पर 48 रन दो विकेट के लुकसान पे है वाट हरकंस की अब देखना होगा कि बॉलिनेक्स अपने जो बोलर्स हैं उनको कैसे यूज करते हैं क्योंकि रन यहाँ पर थोड़ा सा अच्छा होता हुआ फिर से बार बॉलिंग करने आई है यहाँ पर आपको बता दे लिसन ने फारलिन आए है फारलिन आए है बॉलिंग डालने के लिए फारलिन आए है बॉलिंग डालने के लिए और सामना करेंगे इस बार रिचा गोस जोकी नए खिलाडी है रिचा गोस को फारलिन बॉलिंग करता हुआ राइट आम ओबर दे विकेड़ इस ओबर की पहली गेंद नौवे ओबर के पहली गेंद फारलिन बॉलिंग करता हुआ राइट आम ओबर देविकर बॉल लाता हुआ फुल टॉस डेलिवरी बॉल को खेल दिया है इस बार मिड़ान की दिसा में खेला था सौट उतनी जबरदस तरीके से नहीं है वन बांस फिल्डर के पास पहुचा हाव में बहुत देड़ तक बॉल जरूर था मगर वन बांस फिल्डर के पास पहुचा फिर से एक बार बॉलिंग करता हुआ फारलिन रीचा गोस क्या आज रीचा गोस्ट की बल्ले से एक अच्छा खासा स्कोर हमें देखने के लिए मिलेगा राइट आम ओवर दोगिर बॉल आलता हुआ इस बार आगे निकल का है जोड़ार साथ हाँ में खेल दिया है बॉल उचा गया है नीचे फिल्डर है और यहां पर कैच फिल्ड से एक बार मिस फिल्ड रीचा गोस्ट का जीवन दान मिलता हुआ और इसी के साथ एक रन जरूर मिला है और इसी एक रन के साथ स्कोर जाए उन चास रन कैच ड्रॉप जरूर हुआ है जी यहां लाइब स्ट्रीम बने रही है भाई हमारे साथ लाइक जरूर कीजिए और चैनल पर दो बाई चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा बहुत देर तक बाल हाव में था और फिर से एक बार बालिंग करता हुआ फारलीन सामना करेंगे इस बार रिचल प्रिस्ट इस बार गुडलन की बाल थी अंदर की तलावाई बाल को डिफेंड कर दिया है कोई रन नहीं डॉट बाल होता हुआ तो बैतरिन गेंद बाजी के साथ साथ बैतरिन बले बाजी भी हमें देखने के लिए मिल रहा है रिचल प्रिस्ट बहुत धीमा खेल रहा है मगर एक अच्छी पारी 17 गेंदो पे 19 रन अब धीमा नहीं कह सकते इसको और बहुत ही उंदा पारी खेल रहा है क्योंकि जोड़त है एक रुख के खेलने का एक अच्छी पार्टनर्शिप का तो चलिए भाई बने रही हमारे साथ फिर से एक बार ले आउटसाइड दा लेक स्टैम बॉल पीछवी बॉल को फाइल लेक की तरफ खेल दिया है सिंगल लेता हुआ और इसी सिंगल के साथ स्टाइक को रोटेट करते वे स्कोर को पहुचा दिया है पचास रनों तक हैवट हैरिकेंस का पचास रन पूरा हो गया है जी हाँ हैवट हैरिकेंस का पचास रन पूरा हो गया है तो भाई बने रही है लाइक जरूर कीजिए और चैनल प्रतबाई चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए बैतरिन और इस भी छे रनों के लिए और इसी चक्के के साथ यहां पर रीचा घोस का यह चक्का था डिब मिडविगेट की तूपर से बहुत ही उंदा छे रीचा घोस बैटिंग तो कर सकते हैं मगर थोड़ी सी फॉर्म इनकी अभी फिलाल जिस जो मैच खेले गए उसमें त फिर से बार रीचा घोस स्कोर को पहुचा दिया है चापपन रनों तक दो विगेट के लुकसान पर क्या लगता है इस मैच में क्या रीचा घोस एक अच्छा पाड़ी खेल पाएगा आट रनों की स्कोर पे खेल नहीं है आखरी बॉल है या फारफारलीन का तो भाई लाइ देगना होगा बॉल वापस आ चुका है और इस ओबर की आखरी गेंद वाजी करते हुए फारलीन और रीचा घोस जो की डाइने हाथ का खिलाड़ी है सामना करेंगे इंडियान खिलाड़ी है रीचा गोस राइट आम ओबर दोगे बॉल लता हुआ इस बार फिर्स एक बार सौल लगानी की कोसी है इस बार बीट हो गए बॉल जो है तोड़ा सा पैट पे लगके पॉइंट की दिसा में गई है ओवर की समापती नो ओवर कतम हो चुके हैं नो है तरीन मैच होता हुआ यहां पर नजर आ रहा है भई है वर डरीकंस ने आज टॉस जीता है और बहुत ही मातपून था टॉस जीत के पहले बैटिंग करने का निर्ना लिया है अब देखना होगा कि बैटिंग करके यहां पर कितना स्कोर दे सकते हैं चेज करने के लिए तो बहुत बड़ा चक्का लगाया था रीचा गोस ने फिर से बार बॉलिंग करने आई है जी यहाँ फिर से बार बॉलिंग करने आई है यहाँ पर सोफिया मॉलिनेक्स कप्तान खूद आई है लेफ्ट अंडेड बोलर है और स्पिन डालते है और इस बार मिडल स्टैम का बॉल अच्छी गेंद बाजी यहाँ पर रिचल इस बार फुल टॉस बॉल, बॉल को खेल दिया है, मिड ओन के तरह फिल्डर, बॉल को 30 गज के दाइरेक अंदर रोक लिया है, कोई रन नहीं में लगा, लगाता है, टाइट फिल्डिंग हो रही है, यहाँ पर मेलबॉंट रेनेगर्स के लिए, मिलबॉंट रेनेगर्स देखना होगा कि आज कितने स्कोर पे यहाँ पर, प्रेडिक्टेड स्कोर की अगर बात करें तो 120 की, 120 से 141 के बीच कुछ भी रन नों यहाँ पर बन सकते हैं, लगाता डॉट गेंदे खेलता हुआ, रिचल प्रिस्ट, मॉलिनेक्स, यह मॉलिनेक्स क कप्तान है, मेलबॉंट रेनेगर्स के, तो भई हमाले साथ बने रही है, लाइक के जरूर कीजिए, और चैनल प्रदबा चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, फिर से एक बार यहाँ पर अगली गेंद, रिचल प्रिस्ट, इस बार लेक्स्टेम पे बाल था, कहलने की कोसिस किया था, बड़ी सौर्ट, मगर पूरी तरीके से बीट हो गए, बॉल चला गया विगट कीपर की दस्ताने में, कोई रन नहीं में लगा, डॉट बॉल होता हुआ, लगातार बैतर इन गेंद बाजी करता हुआ, मॉल इनेक्स, फिर से बार मॉल इनेक्स के बात करे सिंगल लेता हुआ, और इसे सिंगल के साथ, स्कोर जो है, नो ओवर पांच गेदो के बाद, 57, 57 रन बन चुका है, दो विगट के लुकसान पे, तो भई हमारे साथ बने रिया लाइक जरूर कीजिए, और चैनल प्रतबाए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, बह तरीन मैच होता हुआ, तो चलिए भई, बने रहिएगा, लाइक जरूर कीजिएगा, 10 ओवर खतम हो चुके हैं, 10 ओवर के बाद, स्कोर जो है, यहाँ पार बन चुका है, 58 रन दो विगट के लुकसान पे, जिस तरीके से यहाँ पर स्टार्ट हुआता, उस तरीके से रन य 10 ओवर खतम हो चुके हैं, 10 ओवर के बाद, 58 रन मन हैं, दो विगट के लुकसान पे, तो भई, अमारे साथ बने रहिएगा, लाइक जरूर कीजिए, और चैनल पर दो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, बैटिंग कर रहे हैं, हैवार्ट हैरिकंस, हैवार्ट हैर अब से दो खिलाडी यहाँ पर आउट हो चुके हैं, रूत जोंस्टन और डू परेज, जो की बहुत ही सिनियर खिलाडी है, तो भई, हमारे साथ बने रहिएगा, लाइक जरूर कीजिएगा, थोड़ा सा स्ट्राइडिक टाइम आउट हुआ है, तो हमारे साथ बने रहिए लाइक जरूर कीजिए और चैनल परतवाई चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, स्ट्राइडिक टाइम आउट है, बूस बने ई मिरों कीजिए के लाइक बाएक जरूर बारे से के लाइक, चैनल कीजिए में आउट हैंतिक का जरूर कीजिए, बने के लाइक जडोफे स 다음에 हमारे तो हुआ है लाईक जरूर कीजिए, सब्सक्ता मारे सक्जिए, स्बस्फ草न कीज़ई बने परता है, जाज फुटने प्रशोने कर दो अधरया है यहाँ मैच है फिरसे सबगी स्टार्ट हो चुका है और यहां में है बॉल बहुत दूर चला गया है डिम मिड विकेट बे और यहां पर रिचल प्रिस्ट जी हां रिचल प्रिस्ट कैच आउट होता हुआ रिचल प्रिस्ट जो की बहुत बढ़ियां खेल रहे थे वो यहां पर कैच आउट होता हुआ और इसी के साथ तिन विकेट आउट हो चुका है 59, 69 रनों पे तिन विकेट तो भई बने रही हमारे साथ, लाइक जरूर कीजिए और चैनल प्रदमे चैनल को सबस्क्राइब पे बहतरीन मैच होता वा यहां पर, काफी बहतरीन मैच यहां पर, रिचल प्रिस्ट जोकी 21 रनों को सकोर पे आउट होता वा और नए बैट्समेन यहाँ पर आए है निकोला कैरी अब देखना होगा निकोला कैरी और रीचा गोस एक पार्टनर्स्टिप की जोड़त है अगर हेवर्ट हैरिकन्स ओमेन को यहाँ से मैच को निकालना होगा तो मैंने पहले ही का था कि लेशन जो है यहाँ पर उनदा बॉलिंग किया है लेशन कारली लेशन जो की एक ऊबर दो गेंद की है यह अबना इसका दूसरे ओबर की दूसरे ही गेंद पर इन्होंने विकेन निकाल लिया निकोला कैरी बैक वार्ट पॉइंट के तरफ खेल दिया है बॉल को फिल्डर भाग रहा है दो रन की कॉल है और यहां पाद दो रन फिरस एक बार लेते हुए और इसी दो रनों के साथ स्कोर जो है एक सट रनों तक पहुँच चुका है रीचा गोस सॉरी रीचा गोस थे स्टाइक पे और रीचा गोस ने इस सौट को खेला था रीचा गोस फिरसे बार बैटिंग करता हुए सामना करेंगे इस बार लेसन की गेंद का कारली लीसन फिर से वह बॉलिंग करता हुआ रीचा गोस को डानेयाद के खिलाडी को ओवर दुविकर बॉल करता हुआ इस बार गुडलेंद के बॉल मिडिल स्टेम के बैठा बॉल को खेल दिया स्कॉयलेक की तरह डबर दस्ट फिल्डिंग ड्राइब कलकर बॉल करोगने की कोशिज मगा चार रन नहीं रोक पाए और इसी चौके के साथ बैए यहाँ पर जबरदस्त रन बंता हुआ जी हाँ यहाँ पर चौका मिल चुका है और इसी चौके के साथ स्कोर जो है धीरे धीरे बढ़ता हुआ तो भाई बने रहे हमारे साथ लाइक ज़रूर कीजिए और चैनल प्रतबाई चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा बहतरीन मैच होता हुआ याँ पारडर नजर आ रहा है फिर से बार लीसन बॉलिंग करता हुआ इस ओबर की पांच भी गेद रीचा गोस राइड़ वाईड बॉल देने का कोई जोड़त नहीं है क्योंकि जिस तरीके से यहाँ पर बैटिंग चल रहे है रीचा गोस का थोड़ा सा धिक्कत यहाँ पर फेस करता हुआ लिसन फिर सेबर लिसन बॉलिंग का तवार राइडाउ इस ओपर की पांच भी गेंद इस बार राइडाउ अबर दूगर बॉल लाता हुआ मिडल स्टेम का बॉल खेल दिया है लोगान की तरह दो रन की कॉल है और याप पर मगर सिंगल मना किया आखिर में अच्छी थ्रो बाउंडरी लाइन से बहुती बढ़िया थ्रो और इसी के साथ एक रन मिले है और इसी एक रन के साथ 67, 66 रन तीन विकेट के लुकसान पर बना है तो भी अबरे साथ बने देगा लाइक ज़रूर कीज़ेगा और चैनल पर दो बढ़ चैनल को सबस्काइब ज़रूर कीज़ेगा फिट से एक बार बॉलिंग के लिए थैयार यापर लिसन और सामना करेंगे इस बार निकोला कैरी जोकी अभी अभी आए हैं और निकोला कैरी बालिंग के बैटिंग कटने के लिए तेया बाए हाथ के खिलारी को राउंड देकर बॉल करता हुआ लिसन और सबाल मिडिल स्ट्रेम का बॉल सीधा बल्ले से खेल दिया है बोलर के बगल से बॉल निकल गया है स्टेट ड्राइप और यहाँ पर सिंगेल ही मिलेगा लॉंग ओन का फिल्डर बॉल को फिल्ड किया है एक ही रन मिलेगा और इसी के साथ ओबर के समापती 11 ओबर खतम हो चुके है 11 ओबर के बाद हैवर्ड हरीकेंस ओबन का स्कोर जो है यहाँ पार 68 रन मने है तीन विकेट के लुकसान पे तो भाई सभी दोस्तों को मैं बोलूँगा भाई लाइक ज़रू करो लाइक का मतलब बता है सपोर्ट सपोर्ट ज़रू करो और चैनल पर दो बाई चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना काफी बहतरी ने मैच होता हुआ यहाँ पर नजर आ रहा है भई काफी बहतरी ने मैच होता हुआ यहाँ पर नजर आ रहा है तो भाई जीनों ने अभी तक लाइक के नहीं किये बाई सभी को वह लोगा लाइक जरूर करो और चैनल पर चैनल को सब्सक्राइब जरूर करो नए खिलाडी आ चुके हैं यहां पर हर्मन पित कॉर बहुत ही अच्छी खबर है भाई हर्मन पित कॉर को बॉलिंग पर बुलाया गया है हर्मन पित कॉर आए हैं बॉलिंग डालने के लिए जी हां बहुत ही अच्छी खबर हर्मन पित कॉर आए हैं बॉलिंग डालने के पहला गेंद डालेंगे और सामना करेंगे भारत ही खिलाडी एक सामने भारत ही खिलाडी, रीचा गोर्स राइट आम अबर देगें बैक फूट न कहा है, कट करने के कोशिज, बॉल बैट कहा है, जिलिया चला गया, थार्डवन की तरफ और स्लो आउट फिल्ड के चलते हैं, या पार फिर्स एक बार चार रन मिलता हुआ, और इसी चौके के साथ रीचा गोर्स पहुंच चुका है, 21 रनों की स्कोर पे खिल रही है, तो भई बने रही है, हमारे साथ लाइक जरूर कीजिए, और चैनल पर हर्मन पिक पार इस बार आप स्ट्रम पे बाल कट करने की किया था, मगर का बीट हो गए, सिर्दा बॉल जाए, विकेट कीपर के पास गया है, कोई रन नहीं मिलेगा, डॉट बॉल होता हुआ, तो भई हमारे साथ जो भाई बने हुए हैं, सभी का बने हुए हैं, लाइक जरूर करे और चैनल पर चैनल को सब्सक्राइब जरूर करे फिर से बॉल बॉलिंग करता हुए, इस बाल आगे निकल का आए, रिचा गोस हाँ में खेल दिया है, बॉल चला गया है, ओ लॉल लॉंग ओन की तरह विकेट, आते ही हर्मन पीत कॉर की बॉल फ्लाइटेट गेंती, आगे निकला है, स्टेप आउट करके सॉट लगाने की क इसके आता, मगर लॉंग ओन पे फिल्डर मौजूद थे, कोई गलती नहीं की कैच लेने में, और यहाँ पर आउट होता हुआ, और इसके साथ चौता विकेट, रिचा गोस, जोकी 72 खिल रही थी, वो आउट हो चुके हैं 21 रणों की स्कोर पे, 11 और 4 गेंदों पे बाद, 73 रन चार विकेट का लुकसान पे, हमारे साथ बने रही है, भाई, लाइक जरूर कीजिए, और चैनल पर दबाद चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीज़गा, इसके बाद जो मैच है, वो यहाँ पार, एडिलेट स्टाइकर से जाथ, रिचा गोस, जोकी 21 रनों की स्कोर पे आउट हो चुकी है, भाई, तो भाई, हमारे साथ लाइक जरूर कीजिए, और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, बहतरी ने मैच होता हुआ, जी हाँ, बहतरी ने मैच होता हुआ, हम उम्मीद करेंगे कि आज का मैच यहाँ पार, जी देगा, आप लोग हमें जरूर बताइए भाई, हैवाट हैरिकन्स की तरब से फिर से एक बार, नए बैट्समन जो की आए हैं, स्टेलेंबार्ग, नौामी स्टेलेंबार्ग और निकोला कैरी, निकोला कैरी है स्ट्राइक पे, स्टेलेंबार्ग की बेस्ट है, 55 रन होने सबसे ज़्यादा 55 र फिर से एक बार, निकोला कैरी सामना करेंगे, हर्मन पित कौर की गेंद का, राइट आम बॉलिंग करता है, राइट आम रांद विगेट बॉल करता हुआ, और बार ओबर की समापती हो चुकी है, 12 ओबर की समापती पे, स्कोर जो है, 75 रन बना है, 4 विगेट के लुक्सान आज हैवर्ड हैरिकन्स ओमन ने टॉस जित के पहले बैटिंग करने का फैसला किया, शुरुबात तो अच्छा हुआ था, मगर पहला विगेट जब रूथ जॉनस्टन आउट हो गए, उसके बाद डू परेज भी दो विगेट बहुत जल्दी जल्दी गी रहा था, उसके बाद से रन तो जादा नहीं बन पाए, अब देखना होगा, यहां से निकॉला कैरी और स्टेरेन बार्ग जो है, यहां पर एक साजेदारी बना पाते हैं कि नहीं, और स्कोर को कम से कम 130-140 तक ले जा पाते हैं कि नहीं, क्या लगता है कि यह स्कोर 130-140 के रन बिज बन जाए बहुती बढ़िया बॉलिंग किया है हर्मन पीत कॉर्डे, सिर्फ साथ रन दिये हैं और एक विकेटे निकाल दिया है, फिर से बबार बॉलिंग करने के लिए आया है, नयमी स्टोरन बार्ग ने बॉल को खेलने की कोशिस किया था, मिडिल स्टेम का बॉल था, सी दबले से खेल दिया है, बोलर के पास कोई रन नहीं, वेर हम आये हैं बॉलिंग डालने के लिए, जिनों ने दो ओबर में दो विकेट लिये हैं और साथ रन भी दिये हैं, यह इनका तिसरा ओबर है, और सामना करेंगे, बहुती बहतरीन बॉलिंग करता हुआ वेर हम, जी हाँ बहतर बहतरीन बॉलिंग कर रहे हैं वेर हम, और सामना करेंगे इस बार स्टैलोन, इस ओबर की तिसरी गेन, राइट आम, ओबर दो विकेट बॉल लाता हुआ, बैक पूट में जाके बॉल को सीधे बलने से खेल दिया है, बोलर के पास है, कोई रन नहीं मिलेगा, डॉड बॉल ह बहतरीन गेन बाजी चल रही है, वेर हम की, क्योंकि दो ओबर में दो विकेट ले चुके हैं, क्या इस ओबर में भी एक विकेट निकाल पाएगा, वेर हम देखना होगा भई फिर से खबार राइट रहे हैं, ओबर दो विकेट फ्लाइट गेन, स्विप कर दिया है बॉल को, डिप स्क्वाइल लेक की तराफ फिल्डर ने बॉल को रोका है, और अच्छी थ्रो, एक ही रन मिलेगा, बैक्समेन को बल्ले बाज, दोनों ही बल्ले बाज, जो है, सिंगल लेके स्ट्राइक को रोटेट कर रहे हैं, क्योंकि ज़रुत है लगाता चार विकेट गिर जाने के बाद, रन की गती थोड़ा सा कम हो गया है यहाँ पर कार्डर रन डेट के अगर बात करें, तो 6 दसमलों, सुन्य सुन्य की, 6 की कार्डर रन डेट चल लही है इस ओबर की 5 भी गेट, जी हाँ इस ओबर की 5 भी गेट, और सामना करेंगे फिर से अगबार निकोला कैरी, जो की बाएन हाथ के खिलाडी है बाय हाथ के खिलाडी को डाईने हाथ से रांड विकेट बॉल करता हुआ, वहर हम सारे फिल्डर जो है बाउंडरी लाइन पर लगाएगा दीप मिड्विकेट डीप स्क्वायल लेग सारे फिल्डर जो है बाउंडरी इस बारा स्टेप आउट करके खेलने की कोशी इस लॉंग ऑन की तरफ फिल्डर मौझूद है एक ही रन मिलेगा पहिर हम की बाँ करें तो ये आख्री बॉल है पहिर हम की तिसरी ओवर कर रही है और आख्री बॉल है अब देगणा होगा दो ओवर में लगाता है दो विकेट निकाल चुकी था और ये ओवर में भी अच्छी बॉलिंग करें अब तक ज़्यादा रन नहीं दिया uniform इस ओबर से सी पे दो रणा हैं फिर से एक बार बॉलिंग करता हुआ इस बार स्ट्रेलोन है साब ने नौमे स्ट्रेलोन बार और इस बार सीधे बल्ले से खेल दिया है बोलर के पास कोई रणी भी लगा डॉड बॉल होता हुआ तेरा ओबर कंप्लेट हो चुके हैं तेरा ओबर के बाद हैवर्ड हैरिकेंस ओबन का स्कोर जो है सततर रण मना है चार विकट के लुकसान पे बहुती बढ़िया सुरुवात हुआ था जो की स्टैलोन या पर रूथ जॉनस्टन और प्रिस्ट के बीच रिचल प्रिस्ट के ब तो भई अमरे साथ थेंकिस तो मज़ भई लाइक करके सपोर्ट करने के लिए और इसी तरह भई लाइक करो और सपोर्ट करो भई को तेरा ओवर हो चुके हैं तेरा ओवर के बाद स्कोर जो है यापा सततर रन बने है चार विकेट के लुक्सान पर है वट हरिकेंस की तरफ से बैटिंग कर रही है निकोला कैरी आंड नौामी स्टेलेन बार इस बार रन फुल्टोस बॉल को खेल दिया है लॉंग आफ की देखते हैं तो चलिए देखते हैं इस बार नौामी स्टेलेन बार्ग स्टाइक पर है डाइने हाथ का खिलारी का है डाइने हाथ का खिलारी को हर्मन पितकोर ओबर दो गिरपॉल करता हुआ इस बार और आप स्टेंप पे पीछवी गेंद कट कर दिया है गब में खिला हुआ सौट 4 रन मिल जाएंगे और ये चौका बहुती बैतरी इन सौट ऺफ्स्टेंप खिला हुआ सौट था बहुती उंदा सौट यहां पर स्टैनन बार का और इसी चौके की मदस स्कोर जो है धीरे धीरे बढ़ता हुआ 82 रन बन चुके है 82 रन बन चुके हैं भाई यहाँ पर चार विकट के लुकसान पर तो भाई बने रहे हमारे साथ लाइक जलू कीजिए और चैनल परतबाई चैनल को सब्सक्राइब जरू कीजिएगा इस बार मेरे लिस्टेम का बाल था लॉगान की तरफ खेल दिया है बोलर की बगल से एक ही रन मिलेगा लगाता जब भी बड़ा सौट मिल रहा है नहीं तो यहाँ पर सिंगल रोटेट करके स्टाइक को रोटेट कर रहा है दोनों खिलाडी एही करना चाहिए हर्मन पित कॉर्ट फिर से बालिंग करने के लिए तैयार इस बार स्टाइक पे है निकोला कैरी तो भाई हमारे साथ बने देजिए भाई लाइक जरूर कीजिए और चानल प्रतवाच चानल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा निकोला कैरी बाई हाथ के खिलाडी को इस बार ओवर दुगे बाल करता हुए कट कर दिया है बाल को एक्स्टर कवर की दिसा में एक ही रन मिलेंगे और इसी एक रन के साथ स्कोर जो है धीरे धीरे बढ़ता हुआ 84, 84 रन बन चुके है चार विकेट के लुकसान पे तो भईया हमारे साथ जो लोग भाई बने हुए हैं अच्छी रनिंग बिटिन दिविकेट बाल को पॉइंट की दिसा में खेला था और थोड़ी सी मिस्पिल्ड ही और यहां पर सिगल रोटेट करता हुआ निकोला केरी और स्टेलन बार्ग जो की बहुत ही बढ़िया खिलाडी है और सामना करेंगे इस ओवर के आखरी गेंट का इस बार आगे निकल का आए बॉल को खेल दिया है लॉंग आफ की तरफ फिल्डर मौजूद है एक ही रन मिलेंगे और इसी एक रन के साथ स्कोर जो है 86 रन बने हैं 14 ओवर के बाद अभी भी 6 ओवर बाकी है और विकेट यहां पार गिरे हैं 4 तो भई अमारे साथ बने रहे हैं लाइक के जरूर कीजिए और चैनल पर दो है चैनल को सब्सक्राइब पर जरूर कीजिएगा काफी अच्छी मैच चल रहा है भई यहां पार 14 ओवर हो चुका है चौदा ओवर के बाद 86, 86 रन बना है चार विकेट के लुकसान पर जादा था डेलिवरी जो है यहां पर वेर हम की वो गुड लेंद एंड फूल लेंद पर डाली हुए है और जिस बाल पर इन्होंने विकेट निकाला है जाद जो दो विकेट इन्होंने निकाला है वो गुड लेंद की बाल थी तो चलिए देखता है फिर से एक बार बॉलिंग करता हुआ यहां पर वेर हम और यह इनका चौथा ओबर है यहां आकरी ओबर है वेर हम का जी हां वेर हम का यहां आकरी ओबर है और सामना करेंगे निकोला कैरी लेफ मॉली नेक्स आया है बाई बॉलिंग डालने के लिए और मॉली नेक्स की पहली गेंद फाइन लेक की तरफ खेला था सौट फाइन लेक में फिल्डर मौज़ूत है एक ही रन मिलेगा लेक बाई का इसा रामपेर का और इसी एक रन के साथ स्कोर जो है 14 ओबर एक अच्छी करते हैं लगातार विकेट निकालते हैं और यहां पर यह इनका तीसरा ओबर है बॉली नेक्स का फिर से बाई लेफ टाम ओबर देगे बॉल करता हुआ बैक पूट में गया एक कट कर दिया बैप पॉइंड और बैकवाट पॉइंट के बीच में से निकाल दिया बाल को चार रनों के लिए बहुती बैतर निक या पर खेला है स्टेलेन बार्ग ने अच्छी सोट स्टेलेन बार्ग का थोड़ा सा ओप स्टेम पे रूम मिला था बैकपूट में गया एक कट किया पॉइंट और बैकवाट पॉइंट में गैप बहुत भड़ा था उस करेंगे मौलिनेक्स की गेंग लिफ्टाम ओबर दो गेंग इस बार फ्लाइटेड गेंग बॉल को सीधे बल्ले से खेल दिया था कवर की दिसा में कोई रन्ने मिलेगा डॉट बॉल होता हुआ फिर से बार बॉलिंग करने के लिए तैयार यहां पर मौलिनेक्स फिर से लिफ्टाम ओबर दो गेंग बॉल लाता हुआ इस बार थोड़ी सी मिलिल स्टेम का बॉल सीधे बल्ले से खेल दिया है बॉलर के पास कोई रन्ने मिलेगा डॉट बॉल होता हुआ लगातार अच्छी गेंद बाजी करता हुआ मौलिनेक्स और अभी तक इनोंने बहुत ही अच्छा परफॉर्म किया है स्टेलन बार को लेफ्टाम इस बार लेक्स टेम पे बॉल पीछ भी पैड पे लगी बॉल चला गया फाइल लेक की तराफ सिंगल मिलेगा विकेट कीपर खुद जाके बॉल को फिल्ड किया है और इसी सिंगल के साथ स्कोर एक रन अतिरिकतर रन बढ़ता हुआ बिना नवे रन बना है चार विकेट का लुकसान पे 14 ओबर 5 गेंद के बाद आखरी गेंद है इसोबर का मॉलिनेक्स का आखरी गेंद और सामना करेंगे फिर से एक बार निकोला केरी निकोला केरी लेफ्ट यहां पर सामना करेंगे स्टेप आउट करके सौट लगाने की कोशिज क्या था पूरी तरीके से बीट हुई थे क्लीन बोल्ड होता हुआ निकोला क्यरी बिनावे रन पाँच विकेट गिरता हुआ है बट हारिकेंस का पाच माँज गिरता हुआ बिनावे रन पाँच विकेट के लुकसान पे 15 ओबर बाद और पाँच ओबर बाकि है अब देगना होगा की कौन आते हैं मौलीनेक्स ने काफी बहतर इन परफांँ किया है अब तक जो की कप्तान है इस टीम के मौलीनेक्स ने तीन ओबर में स्रिप 10 रन दिये हैं 3.33 का इकोनोमी रेट से बॉलिंग किया है 10 रन दे के एक विकेट दिकाला है अभी भी एक ओबर इनका करना बाकी है हैबड हरिकन्स ने टॉस जीत के पहले बैटिंग करने का फैसला किया है बैटिंग करते वे बिरानवे रन बनाए हैं 15 ओवर में वो भी पांच विकेट के लुकसान पे नए खिलाडी है मोलोनी, सेसा मोलोनी और नियोमी स्टेजन बार दोनों खिलाडी मैदान पे है मोलोनी जो है, यह नए खिलाडी है और नए नए आये हैं यहाँ पर WBBL कैरियर में निना नवे की औसद में 385 रन बनाए है और 49 इनका सबसे हाइस्ट स्कोर है अब देखना होगा कि यहाँ पर 49 रनों के पार्टनर्सिप कुई करन बनाने होगे जिसका स्ट्राइक रन नवे का है वो तो मुझे लगता है कि जल्दी रन नहीं बना पाते है मगर स्टेलन बार उनके साथ है और सामना करेंगे इस बार तो भाई पहली गेंद का बॉलिंग करता हुआ राइड आम ओवर देखन बॉल आरता हुआ पटकी वी गेंथी सॉटा बलेंग बॉल खेल दिया इस बार कवर की दिसा में एक ही रन भी लगा और इसी एक रन के साथ पंदरा ओवर एक गेंद के बाद तीरा नवे रन भाई या पारज अगर आपको रन बनाने हैं तो बड़ी गती से बना नहीं होगी क्योंकि स्रीप और स्रीप पांच ओवर बाकी है और पांच ओवर में आपको कम से कम एक सो तीस से तीस रन तो जोड़ने होंगे तब जाके आप एक फाइटिंग स्कोर खाड़ा कर सकते है फुल करनार एली फुल करनार आए हैं बॉलिंग डालने के लिए एली फुल करनार आए हैं बॉलिंग डालने के लिए फैल करना वही अमारे साथ बने रहे हैं और जिन्होंने अभी तक लाइक नहीं कि यह बाई सभी को बूलेंगे बाई लाइक करो और चैनल पर दो चैनल को सब्सक्राइब करो काफी बहतरीन मैच आज देखने के लिए मिलेगा आज दो मैच ऐसे हैं और इसके बाद एक बज के दस मिनिट पे से भी एक मैच यहाँ पर आपको दिखाई देगा तो भाई पढ़े रहे हमारे साथ लाइक जरू कीजिए और चैनल पर दो चैनल को सब्सक्राइब जरू कीजिएगा इस ओबर के अगली के राइट आप अबर देगर बाल आलता हुआ इस बार मिडल स्टेम का बाल था कट कर दिया है बाल को पॉइंट की दिसामे मगर कोई रन नहीं भी लगा बहुत ही जबर्दस फिल्डिंग यहां पर तीस कज के दाइरे का अंजर बाल को रोका गया दो फिल्डर स्रीप अपसाइड में लगा है एक पॉइंट में लगा गया है एक एक्स्टर कवर में लगा गया है अब इनके बीच में बहुत बड़ा गैप है मगर इस गैप का फाइदा नहीं उठा पा रहा है यहां पर स्टेलेन बार्ग थैंकियो सो मज़ भाई लाइक करके सपोर्ट करने के लिए इसी तरह भाई लाइक करो और सपोर्ट करो फिर से बार बॉलिंग करता हुआ फूल करनार की अच्छी पेस के साथ सी दी बीट होई बॉल चला गया विकेट कीपर के पास तो अच्छी खासी बॉलिंग चल रही है यहां पर फूल करनार की फूल करनार अपना तिसरा ओबर डालती भी यह पांचमा गेंद है फूल कॉर्णर का और सामना करेगे स्टेलन बार स्टेलन बार ग्राद डाइने हाथ के खिलारी को ओबर दो इकेट बॉल करता हुआ इस बार अपस्टम पे बॉल की पीच हुई बैट का किनाला लिया पॉइंट की तरप गया मिस्ट बिल्ड हुई है वहाँ पर दो रण की कॉल है मगर यहाँ पर सिंगल ही मिलेगा सिंगल लेकर स्टाइक को रोटेट करते हुए स्कोर को 95 रेनों तक पहुचा दिया है वाट हैरिकन्स का इस बार मोलानी है स्टाइक पे मोलानी मोलोनी है स्टाइक पे सामना करेंगे फुल कॉर्नर की सोबर की आँखरी गेंद का डाइने हाथ के खिलारी है यहाँ पर राइट आम ओवर दे विकेर बॉल लाता हुआ इस बार फुल्टोस बॉल और उसी का फाइदा ने इस बार क्लीन बॉल्ड हो गया है जी हाँ फुल्टोस बॉल थी फुल्टोस बॉल पे यहाँ पर मोलोनी क्लीन बॉल्ड हो गया है फुल्टोस बॉल को लेक्स्टेम पे विकेट कीपर की उपर से खेलने की कोशिस क्या था और बॉल डाइरेक्ट विकेट पे लगी क्लीन बॉल्ड बहुती बड़िया मैं बॉल उतनी अच्छी नहीं मगर खनाप सौट सिलेक्शन और इसी का फाइदा उठा आया है फूल करणान ने और क्लीन बॉल्ड कर दिया है सासा मॉलैनी को कुप भी ना खाता खोले वो पैबिलियन की तरफ जाता हुआ छटा विकेट गिरता हुआ है बट हैरिकंस का पचानवे पे छे हो चुके हैं भई तो भई हमारे साथ बने रहें लाइक जरूर कीजिए और चैनल प्रतबाद चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा 16 ओबर के बाद स्कोर जो है यहाँ पर बन चुके हैं पचानवे रन छे विकेट के लुकसान पे और यह स्कोर मुझे लगता है कि अब जादा देर तक नहीं रहने वाला है और नए बैट्समन आया है स्ट्रेनो मॉली स्ट्रेनो यह खास करके बोलर है और बैटिंग भी करते हैं 37 रन इनका हैस्ट है अब देखना होगा कि यहाँ पर क्या इनकी बल्ले से 2-4 चौके छके हमें देखने के लिए मिलेगा क्या नहीं जॉई मुनना जॉई टोटल रन्स मुझे लगता है कि यहाँ पर जॉई मामूउग जॉई जॉई जी हमेरे साथ जूल चुका है और आपको बता दे कि यहाँ पर टोटल रन मुझे लगता है कि 120 से 130 के अंदर बन सकता है फिर से बार आप स्ट्रेम पर पर पकड़न चल सकते हैं कि 130 रन अब बन सकते हैं यह आपर तो वहीं हमारे साथ बने रही है लाइक कर ज़रूर किजिए और चेनल प्रहुत चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा फिर सेख बार स्टैलन बार्ग है स्टाइक पे 15 रन्यों की स्टील थे खेल रहियإ is स्टैलन बार्ग सामना करेंगी हर्मन पीट कॉर की गेंद का हर्मन पीट कॉर जो की कैसे लेने कह चक्कर में थोगी सी इंजियोड हुए थी इस बार राइट आम ओबर देगर बॉल आता हुआ, इस बार बैकपूर में खेल दिया है बॉल को, बॉल चला गया, कवर की दिसा में, कोई रंडे मी लेगा, डॉट बॉल होता हुआ तो भाई, अमारे साथ जो भाई बने हुए हैं, सभी को बलंगों भाई, लाइक करो, लाइक का मंदल बता है, सपोर्ट, सपोर्ट जरूर करो भाई फिर से बार हर्मन पित कॉर्क की गें, स्लोवार बॉल, मिलिल स्रेम का बॉल खेल दिया है, लॉगाउन की तराफ भाई, अभी जो यहाँ पर सिंगल रोटेटर कर रहे हैं, तो मुझे लगता है कि इसी तरीके से बैटिंग करनी जाए, यह कम से कम स्कोर को, एक फाइटिंग स्कोर तक ले जाना होगा, हरवार्ट हैरकन्स को पीच थोड़ा सा स्लो है और आउट फिल्ड भी थोड़ा स्लो है, तो सेगर्ड इनिंग्स में थोड़ा सा जो है, यहाँ पर असानी होगी, क्योंकि पहली जो पीच है, यहाँ पर बॉल थोड़ी सी लेट आ रहे है यह बैट पे तो थोड़ा सा धीमा खिल चलता हुआ यहाँ पर हैबार्ट हैरकन्स ओमन्स के लिए, हर्मन पितकोर फिर से बार बॉलिंग के लिए तयार इस ओबर के पाच भी गिंद और सामना करेंगे इस बार स्टेलन बार्ग, डाइने हाथ के खिलारी को ओबर दिविकेट बॉल करता हुआ हर्मन पितकोर, और इस बार लेक स्टेम पे पीछ भी गेंद, पैड पे लगी, बीट हो गए ते बड़ा सौट खेले के कोशिस क्या था स्टेलन बार्ग ने, मगर कोई फाइदा नहीं है, डॉट बॉल होता हुआ, आखरी बॉल है इस ओबर का, आखरी बॉल हर्मन प समामती, 17 ओवर्ट के बाद 101 रन बने है, 6 विगट के लुकसान पे, तो भई अमारे साथ जो भई बने हुए है, सभी को बने हुआ है, लाइक करो और लाइक के साथ साथ चैनल पर नहीं है, चल को सब्सक्राइब जरूर कर ले ला, काफी बढ़िया मैच चल रहा है यहां पर, दो रन नहीं बने भई, यहां पर ओ बॉल भी नहीं हुए, अर्मन पित पॉर्ट, आखरी बॉल डालता हुआ, इस बार कट करनी की कोशिज, मगर पूरी तरिके से बीट हो गया है, कोई रन नहीं, डॉड बॉल होता हुआ, ओब पर दो रन लिये थे, उस बाल को कैंसल कर दिया गया था, क्योंकि बाल जो है, वो कैंसल कर दिया था, आमपयार ने, तो वो दो रन नहीं बने है, और आखरी बॉल हर्मन पित कॉर्ट का डॉट हुआ है, और इसी डॉट बॉल के साथ 17 ओवर के बाद 99 रन बने है, 6 विकेट निकाला है, तो भई हमारे साथ बने रही है, लाइक कर जरूर कीजिए, और चैनल कर दो चैनल को सब्सक्राइब है, जरूर कीजिएगा, तो चलिए, बहुत ही अच्छा लग रहा हर्मन पित कॉर्ट को मैदान पे देखते हुए, क्योंकि यहां पर कैच लेने का चकर में हर मन पित कॉर्ट थोड़ा सा इंजियोड होए थे, मगर अभी मैदान पे हो तीन ओवर डाल भी चुके है, फिसले बालिंग करता हुए, पटकी वे गें, सौट अब लेन बाल डालने की कोसी, स्लोर बाल था, कवर की यहां पर पॉइंट की तरफ खेल दिया है, कोई यहां पर सिंगल लेता हुआ, और इसी सिंगल के साथ 100 रन पूरे हो गए, हैवाट हरिकंस ओमन की, हैवाट हरिकंस ओमन की यहां पर 100 रन पूरे हो गए, बहुत ही बहतर इन स्कोर होता हुआ, अभी तीन ओवर में कम से कम 20 से 30 रन तो आने चाहिए, तब जाके मैच में एक फाइटिं किनारा लिया है, चला गया, बैकवर्ट पॉइंट की तरह, डिप बैकवर्ट पॉइंट में कोई फिल्डर मौजूद नहीं है, चार रन मिल जाएंगे, बहुत ही उन्दा सौट यहां पर, चौका लगाता हुआ, इस्टेलेन बार्ग, और इसी चौके के साथ 17 हुआ, दो के दो के बाद 104 रन, 6 विकेट के लुकसान पे, रन की गती बढ़ा नहीं की जरूरत है, वही काम करता हुआ, यहां पार स्टेलेन बार्ग, 20 रनों की स्कोर पे पहुंच चुका है, स्टेलेन बार्ग, फुल करनार, फिल से बार बॉलिंग के लिए तयार, राइट आप, इसी दो रनों के साथ, स्कोर जो है, 106 रन बने, तो भाई हमारे साथ, बने रहे हैं, लाइक जरूर कीजिए, और चैनल पर पर चैनल को सब्सक्राइब, जरूर कीजिएगा, अब बहतर इन मैच होता हुआ है, बढ़रिकेंस, ओमेंड, मेल्बॉन, फ्रेनेगर्स के बीच, और इस बीच अगली गेंद बाजी का आएंगे, यहाँ पर गेंद बाजी करता हुआ, फुल कॉर्णर, बॉलिंग करता हुआ, इस टैनल बार्ग को, सामना करेंगे इस ओबर की चौथी गेंद का, इस टैनल बार्ग सामना करेंगे इस ओबर की चौथी गेंद का, तो भाई हमारे सार्थ बने हुए हैं सरीक वोलेंगे लाइक जरूर करें लाइक का मल्द बता है सपोर्ट और इस बार लेक स्टेम पे बॉल था खेल दिया है बॉल को एक कतिरिक तो बॉल भी मिला रन भी मिला फाइदा ही फाइदा है वार्ट हरीकन्स का तो थेंक यू सो मजब लाइक करके सपोर्ट करने के लिए उस बार पटकी वही गेंद थी सौर्डब लेंग बॉल लानने के कोशिस और बॉल को खेल दिया है डीप एक्स्टर कवर की करता ही यहां पर बॉली स्ट्रेनो की तो तीन गेदों पर तीन रन ने के यहां पर लगातार जो है इस ट्रेल यन बार्ग को देता हुआ और फास्ट आउट फिल्ड रहता तो यह चौका जरूर था क्योंकि जिस हिसाब से यह सौर्ट लगा था बॉल टपा खाने मैदान पर टपा खाने के बाद थोड़ा सा स्लो हो रहा है दो रन मिले हैं और इसी दो रनों के साथ स्कोर जो हैवर्ट हरीकेंस ओबन का 111 रन चेफ विकेट के लुकसान पर फिल्ड से एक बार बॉलिंग करता हुआ बात करें यहाँ पर यहाँ पर मेलबॉर्ण रेनेगर्ट की तरब से 6 बोलर की यूज किया गया है हर्मन पीत कौर्ण ने तीन ओबर डाले हैं करली लेसन ने दो ओबर डाले हैं और फारलिंग को छोड़के सभी ने विकेट निकाले हैं तो एक तीन या पर छे बोलर यूज़ किया है मेलबॉर्ण रेनेगर्स ने और देखना होगा कि कौन आते हैं बॉलिंग डालने के लिए मॉलिनेक्स किसको देते हैं बॉलिंग करने के लिए और यह 19 मा ओवर है और 19 मा ओवर मुझे लास्ट ओवर जो है वो साथ वहर हम करेंगे वैराम आये हैं बॉलिंग डालने के लिए पहली गेंद मिल्स्टेम का बॉल बैकपूर्ड में कए कट कर दिया है बॉल को बैककॉर्ड या पर्डर पॉइंट की तरह अब सिंगल लेता हुआ और इसी सिंगल के साथ स्कोर जो है 114 रनों तक पहुंच चुका है 18 ओबर एक गे जेंद लेके हाजिर है वैर हम और सामना करेंगे इस बार इस टेलेंट बार तो भाई लाइक जरूर करें लाइक का मल दबत है सपोर्ट सपोर्ट जरूर करें अब देखना होगा कि कितने रन बनते है आपको क्या लगता है कितने रन बनेंगे कॉमेंट करें मैं जरूर बताये फिर से बार बॉलिंग करता हुआ इस बार मिडिल स्टान का बॉल था हाओ में खेलने की कोशिज और अब कॉटन बोल्ड आउट होता हुआ, बॉली स्टैनो, कॉटन बोल्ड फ्लाइट गेंथी, सीधे बल्ले से खिल दिया, यह तीसरा विकेट ओयर हम का, चौता ओबर और तिसरा विकेट, बहुत यह बढ़िया बॉलिंग की ओयर हमने लगातार कमड तोरता हुआ, यहां पर वेर हम आज शुरुबादी जटका वेर हम नहीं दिया था हैवर्ट हैरकन्स को और आगरी जटका साइद वेर हम ही देंगे तो क्या लगता है भाई कॉमेंट करका मैं जरूर बोलिएगा यहाँ पर बॉली स्ट्रेनो आउट होता हुआ कॉटन बोल बाई वेर हम जौजया वेर हम यह इनका तिसरा विकेट चलिए देखते हैं नेकस्ट बैट्समेन कोन आते हैं कॉमेंट करके मैं जरूर बताएव बाई किनने रन बनेंगे वेकरवा आए हैं विलेंडा वेकरवा और सामना करेंगे फिर से एक बार जोर्जिया वेरहम की गेंद बाजी का वेकरवा जिनका सबसे भायस्ट स्कूर बाई दो रन है WBBL में सबसे ज्यादा इन्होंने दो रन बनाए है ज्यादा मौका नहीं भिला है बैटिंग करने का तो भाई लाइक जरू करें और चैनल पर दो चैनल को सब्सक्राइब जरू करें राइड आम अबर दो विकर बाल डालता हुआ यहाँ पर फिल्टोस डेलिवरी जरूर बन जाएगा क्योंकि स्टेलन बार जिस तरीके से बैटिंग कर रहे है और 27 रनों की स्कूर पर खेल लिया सामना करेंगे इस बार वहर हम की गेन का जोर्जिया वहर हम की गेन इस बार आप स्ट्रेम पर बाल था कट कर दिया है बाल को एक्स्टर कवर की जिसा में सिंगल मिलेगा और सिंगल लेके स्ट्राइक को रूटेट करते हुए 18 ओबर 5 गेंदों के बाद 17 रन 7 विकेट के लुकसान पे तो बाई और एक लाइक दूर है 10 लाइक से तो जल्दी से जल्दी बाई 10 लाइक पुड़ा कर दो और चैनल प्रतों चैनल को सब्सक्राइब है जरूर कर देना फिर से एक बार बालिंग करने के लिए तैं यार वहर हम इस ओवर की आखनी गेन और इस बार वैकर रूर ने खेल दिया है कट कर दिया बाल याँ पर रन आउट होता हुआ जी हाँ याँ याँ पर मुझे लगता है कि थाड अंपियर को कॉल हुआ है और सिंगल लेने का चक्कर में याँ पर रन आउट होता हुआ थोला सा दिक्कद में यहां पर कौन देगना होगा कि कौन रन अउट हुए है मुझे लगता है कि स्टेलेन बार्ग रन अउट होता हुआ बहुत ही जवरदस्त फिल्डिंग वापर हर्मन पित कौर का जी हां हर्मन पित कौर ने थ्रो किया है विकेट की पर ने रन आउट किया है पहुँच नहीं पाए और रन आउट होता हुआ अब देखना हुआ कि कौन रन आउट हुए है भई मुझे लगता है नौमी स्टेलन बार्ग या वैकर हुआ स्टेलन बार्ग अठाइस गिंदों पे 28 रनो की स्कोर पे और वेल मुझेख जो की काफी खतरनाक किलाड़ी है हरमन पितकौर और डूली ने रन आउट किया है दोनोंने मिलके तो भई बहुती बड़ा विकेट चला गया है स्टेलन बार्ग अब देखना होगा आँकरी ओबर है और आक्री ओबर में मैंने कहा था कि 120-130 रन बनने चाहिए अब देखना होगा कि यहां पर 130 का आकड़ा चूप आता है कि नहीं क्या लगता है कि 130 का आकड़ा चूप आएगा यहां पर हैबार्ट हैरिकंस आज हैबर्ट हैरिकंस ने टॉस जीत के पहले बैटिंग करने का फैसला किया था अब देखना होगा मॉली नेक्स आया है बॉलिंग डालने के लिए लेफ्ट आम ओबर दो विकर बॉल करता हूँ विकर चौर के खेलने की कोशिस मगर स्लो आर बॉल था अब 120 रन तो बन जाएंगे मगर 130 रन बनना मुस्किल इस ओबर के पहली गेन तो डॉट बॉल हुआ है कोई रन नहीं बना है फिर से इक बार बॉलिंग करता हुआ इस ओबर के अगली गेन विकेट कीपर से और उसी का फाइदा मिला हैवाट हरकन्स को देखना होगा फिर से एक बार बॉलिंग कर लिए ता यार इस ओबर की तिसरी गेन मॉलिनेक्स लेफट आप ओबर दो गेट इस बार क्लीन बोल्ड क्लीन बोल्ड कर दिया है क्लीन बोल्ड कर दिया है वेल म्यूनिक को यह नौवा विकेट जी हाँ मॉलीनेक्स ने यहाँ पर क्लीन बोल्ड कर दिया है नौवा विकेट गिरता हुआ हैवाट हैरिकंस का 119 पर 9 बिडिल स्ट्यम का बॉल था और थोरी सी नीची रही पुई तरिके से जुर्दास स्ट लगाने के कोशिस था यहाँ पर और उसी का फाइदा मिला है वेल म्यूनिक आउट होता हुआ वेल म्यूनिक नहीं यहाँ पर आउट होने वाले खिलाडी है वई वैकर हुआ जी हाँ वैकर हुआ आउट हो है और M.A. Smith जी हाँ, M.A. Smith आये हैं नए बल्लेबाज, आक्री के बल्लेबाज है M.A. Smith और देखना होगा कि यहाँ पर स्कोर 120 तक पहुच पाता है की नहीं 120 हो पाता है की नहीं कॉमेंट जरूर करें भई, कॉमेंट करके लाइक जरूर करें जरूर करें बैतरीन मैच होता हुआ, फिर से एक बार M.A. Smith है स्टाइक पे, सामना करेंगे इस बार M.L.N.X की गेंद का M.L.N.X, लेफ्ट आप, ओबर दो विगर बॉल करता हुआ इस बार फिर से एक बार फूल लेंद बॉल था, लेंद बॉल, हार्ड हीट करने की कोशिज, बीट हुए, थोड़ा सा खुश किसमत रहे क्यूंकि मिडिल स्टेम का ही बॉल था फिर से एक बार बॉलिंग के लिए तैयार, इस ओबर के पांच भी गेंद, मॉलिनेट्स, लेफ्ट आप ओबर दो विगर, इस बार हार्ड हीट करने की कोशिज, बाल बैट का किनारा लिया है, पॉइंट की तरब गया है, सिंगल दोर के लिए ता हुआ, 120 रन बन चुके है नौव विकेट के लुकसान पे, नौव विकेट के लुकसान पे, 120 रन बने है, 19 ओवर 5 गेंदों के बाद, तो भाई हमारे साथ बने रही है, लाइक ज़रू कीज़ेगा, और चैनल प्रतवे चैनल को सब्सक्राइब पे ज़रू कीज़ेगा, बहतारी ने मैच होता हुआ, तो भाई हमारे साथ बने रही है, लाइक ज़रू कीज़ेगा, फिर से एक बार, इस ओबर के आखरी गेंद, इस इनिंग्स का, और खेल दिया बोलर के बगल से, एक ही रन मिलेगा, एक ही दो रन की कोशिस है, और यहाँ पाड नहीं ले पाए, आखरी 10, ओल डाउन होता हु एक सो बीस पे पूरी टीम जो है, हैवर्ट हैरिकेंस की आउट हो चुकी है, रन आउट होए हैं आखिर में, और इसी के साथ ओबर खतम हो चुके हैं, बीस ओबर के बाद हैवर्ट हैरिकेंस ने एक सो बीस रन बनाया है, वो भी पूरी टीम आउट हो गया है, आखरी में स् चक्कर में रन आउट होता हुआ तो भाई थैंक यू सो मुझ मैं लाइक करके सब्सक्राइब जरूर कीज़ेगा और थोड़ी ही देर में आपको बता दे कि थोड़ी ही देर में फिल्ट से या पारत दुसरे इनिंग से सुरू होने वाला है कि आपको बता है झाल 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 पावापट आपने आपने पावड़ झाल कुछें था रह जावड़ जाप़ खिर भी जाना नहाआए जामने कर दो वीग एकते हैं। किस तरीके से हैवाट हैरिकेंस ने यहां पर रन बनाए है की स्कोर पर रूथ जोंस्टन आउट हो चुके थे तब यहां पर हैवाट हैरिकेंस का सकोर 28 पर एका चार और चार गेंदों के बाद और उसके बाद डू परेज आएं डू परेज जादा देर नहीं रहे पाए पिछ पे और LBW आउट होए ओयर हम की गेंद पे और तब हैवाट हारकन्स का स्कोर जो था 38 रन था दो विकेट के सिब 10 रनों की अंतर में यहाँ पर दूसरा विकेट गिर गया था हैवाट हारकन्स का तिसरा विकेट गिर था 69 रनों की स्कोर पे जब ышell प्रीस्ट के लम्ली सोट लगाने की कोसेस के आउट हो गे थे रिचल प्रिस्ट वेर हमने कैच लिया था और कारली लेशन की गेंदबाजी पे रिचल प्रिस्ट आउट होए थे तिस्टा विकेट उसके बाद चौता विकेट गिरा था रिचा गोस के रूप में रिचा गोस बड़ा सौट लगाने की कोसिस किया था और हर्मन पित कौर बाई दोनों ही इंडियन रिचा गोस इंडियन खिलाडी जो कि हबाट हैरिकन्स की तरफ से खेल रही है और हर्मन पित कौर जो कि यहाँ पर रेनेगेट्स के लिए खेल रही है मिलबॉन रेनेगेट्स के लिए और हर्मन पित कॉर्ण ने ही रीचा गोस काउट किया था 21 रन बना के रीचा गोस आउट होई थी और फारलिन ने कैच लिया था पॉइंट की दिशा में 73 रन था चार विकर्ट के लुकसान पे हैवाट हैरिकंस के इस टाइम पे उसके बाद लगातार विंटर विल मे विकर्ट गिरते रहे 92 में निकोला कैरी आउट हुए है निकोला कैरी ज्यादा रन नहीं बना पैते मॉली नेक्स ने उनको बोल्ड आउट किया था आट रनों की स्कोर्ट पे निकोला कैरी स्टेप आउट करके सौट लगाने के लिए कोसिस किया था उसके बाद नौामी स् तो ये था टोटल स्कोर कार्ट जो आपके सामने है है वाट हैरकंस का 121 पे 10 और अब देखना होगा कि टार्गेट जो है यहां पारा कितने रनो का बनता है तो भई अमरे साथ बने रहेगा लाइक जरूर कीजेगा और चैनल पर दो भई चैनल झार लाइके सामने है खभके सी जर्च रहने रहने हमा जध स्क्तान से उतका रहने पाले से का बन्ना पाले से भीको लाइक बिष्या मुझत स्वानिप भ़कर अरεί हैं कर दो कि अुछ करते हैं? कर दो कि अमेँ कर दो दो साथ पो अपिलाग कर दो जचाने कि जा रखने साथ रहा हुआ है प्रवाजी बार दोटसे लिए भड़ाई लिए लिए तुट विए लिए भी लिए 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 लिए। अँबाए लुप बाइब। कि झाली करें जाड़ता हैं दो की कि धिए उना दाओ सीक अबड़ता की और दूता हैं हुआ हैं कुर्फ में चुर्फ अजयू टुर्फ दिन अवांग झाल। झाल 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 यहां पर थोड़ी ही देर वे मैच स्टार्ट होगा उससे पहले आपको बता दू कि यहां पर जो टार्गेट है 122 रनों का उसका पीछा यहां पर करेंगी मेलबॉर्ण रेनेगर्स की तरब से खेल रही है रोटरी येज जो कि अपना डेब्यू कर रही है मेलबॉर्ण रेनेगर्स की तरब से सोफिया मॉलिनेक्स है कंट्री यहां पर कॉर्टनी वेब है हर्मन पीत कौर है एवलीन जोंस है जैसी डेफिन है और जोर्जिया वेरहम जी नहोंने आज तो कमाली कर दिया इन्होंने तीन विकेट निकाले हैं और पहला जो विकेट था यहां पर उन्होंने ही निकाला था हेवाट हरिकन्स का डूली लेसन और फुल कॉर्णर एंड फालिन तो यहां पारद मुझे लगता है कि जमिया रोडरी गेज एंड कौन आ सकते हैं जमिया रोडरी गेज के साथ आ सकते हैं कटनी वेब एंड एबलिन जोन्स इन दोनों में से कोई एक आ सकते हैं तो भई हमरे साथ बने रह dont ह्यां लाइक जरूर कीजिये और चैनल पर दोर चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा काफी बहतरीन मैच होता हुआ यहां पर नजर आ रहा है यहां यहां पर काफी बैतरिन मैच होगा और आपको बता दे यह था जो कि आने वाले खिलाडियों में से है और यहां पर देखना होगा कि कौन आते हैं भई यहां पर जिस तरीके से आज हैवट हरिकंज ने रन बना हैं उसको बता दे रिचल पिस्टन ने 21 रन बना है रूत जॉन्स्टन ने यहां पर 20 रन बना है और यहां पर मैरिन डू पारिज आज ज़्यादा रन नहीं बना परे पांच रनों की इसको दस गेंदों पर पांच रन बना है और वहर हम का सिकार बने रिचा गोस ने कुछ हद तक कोसिस किया था दो चौके और एक छक्के की मदद से 14 गेंदों पर 21 रन बनाते मगर हर्मन पित कॉर जानते हैं कि रिचा गोस को कैसे आउट किया जाया और हर्मन पित कॉर की गेंद पर फारलीन ने कैच लिया था रिचा गोस का निकोला कैरी मॉली नेक्स की एक मिडिल स्ट्रेम का बॉल आगे निकल के आये थे बड़ा सौट लगाने के लिए और पूरी तरीके से टाइमिंग मिस करिया और क्लीन बोल्ड हो गए जादा रन नहीं बना पाए दस गिंदों पर आठ रन बना के आउट है नुआमी स्टेलन बार्गर बहुते बढ़ियां खेल रहे थे 27 गिंदों पर 28 रन बनाये थे तीन चौके की मदद से लग रहा था कि अगर यहां पर स्टेलन बार्गर है तो यहां पर एक अच्छा खासा स्कोर हमें देखने के लिए मिल जाएगा मगर आपको बात करें यहां पर प्लेयर्स मैदान पे आ रहे हैं यहां प्लेयर्स जो है मैदान पे आ रहे हैं प्लेयार समयदान की तरफ आ रहे हैं जी हाँ प्लेयार जो है मैदान पे आ रहे हैं और मैच बहुत ही जल्द स्टार्ट हो जाएगा भई प्लेयार समयदान पे आ रहे हैं और मैच स्टार्ट होने जा रहा है तो भई जिनों ने अभी तक लाइक नहीं गया भई सभी को बूलें को लाइक करो और चैनल पर दो चैनल को सब्सक्राइब कर लो भई प्लेयार समयदान पे आ रहे हैं और मैच स्टार्ट होने जा रहा है जी हाँ दूनों तरब से आ चुके हैं प्लेयर्स प्लेयर्स आ चुके हैं सोफिया मॉलिनेक्स और जैमिया रोटरी ये दूनों ओपन करेंगे और पहली गेंद पे चोका मॉलिनेक्स ने यहाँ पर बैकर हुआ कि पहली गेंद पे चोका लगा दिया है पहली गेंद और चार रणों के लिए डीप स्कॉयल लेक की तरह बैतर इन सोट मॉलिनेक्स का सोफिया मॉलिनेक्स का और इसी चोके की मदद से स्कोर जाए यापर बन चुका है भई जी हाँ यापर पहली गेंद पे चोका लगा के यापर जाहिर कर दिया है कि आज जो है दोला सा अलग मैच होने वाला है तो भई बने रही हमारे साथ लाइक जरूर कीजिए और चैनल पर दो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा मौलिनेक्स बाए हाथ के खिलाडियों ने लगा दिया है चोका फिर सेक बाए मौलिनेक्स को बैक एर रूँआगर बॉल करता हुआ फुल लेंद कीक बॉल आपस टाइम पे लग निकली रीचल प्रिस ने बॉल को पकड़ा है कोई रन नहीं डॉट बाल होता हुआ तो भाया लाइक जरूर करे और चाल प्रतबा चाल को सब्सक्राइब जरूर करे दो गेंद हो चुके हैं और रीचल प्रियर यापर बैटिंग करता हुआ मौलिनेक्स बाए हाथ के खिलाडियों को भैकर हुआ बालिंग करता हुआ भैकर हुआ अभी तक यहाँ पर मैदान पे और यहाँ पर पहली गेंद लेंद बाल था बाल को खेलने की कोशिज थोड़ी से अफसाइट की तरब निगली और सीधा चला गया विकेट कीपर के पास अच्छी गेंद बाजी करता हुआ स्लोवर बाल था और फाइदा नहीं उठा पाए इस बाल गेंद का 117 गेंदों पे अभी भी 118 रनों की जोड़ा था है रेनेगेट्स को इस मैचक में जीत हासिल करने के लिए तो थैंग्यों सो मज़ मैं लाइक करो सब्सक्राइब करो फिर सिखबार बॉलिंग करने के लिए थैंग्यों इस बाल के अगली गेंद राइन अप और राउंड अगेर बॉल करता हुआ स्लोवर बॉल बहुती गुर्लेंद की बॉल थी आउटसाइड दॉप स्टेम और सीधा जो है विकर कीपर की दस्ताने में पांच खिलाडी जो है यहाँ पर आपसाइड में लगाया गया है मिड ओन मिड ओफ लेके अगर बात करे तो यहाँ पर पांच खिलाडी जो है आपसाइड की तरफ है मॉली नेक्स के लिए लगाया गया है एक्स्टा कवर, कवर, पॉइंड, बैक्वार्ट पॉइंड, बहुत सारे खिलाड़ी, यहां पर पांच फिल्डर टोटल, ओफसाइड की तरह, इस बार अगली गेद, राउंद अगेर बॉल करता हुआ, ओफस टाइम पर खेल दिया है बॉल को, मिड ओफ के उपर से, मिड ओ जो की तिस कज़ के डाइरे का अंदर थे, उसके उपर से खेल दिया था सौट को, और आउट फिल्ड स्लो है, मैं पहले से कह रहा था कि पहले इनिंग से मैं बात कर रहा था, कि आउट फिल्ड जो है, मैईडान का बहुती स्लो है, फिर तेक बार मॉली नेक्स है, बैट्समन है, बायात का खिलारी को राउंद अगर बाल करता हुआ, वैकर हुआ इस बार, लिंद बाल था, गैब में खेल दिया है, बिस बार कवर और एक्स्टर कवर के बीच में से चार रन मिल जाएंगे, बहुती हुंदा सौट और इसी चौके के साथ स्कोर जा है, पहल पहली ओबर, पहला ओबर स्वाप तो चुका है, पहली ओबर के बाद स्कोर जो है, यहाँ पर मिलबॉंट रेनिगर्स का दस रन बन चुका है, तो भाई लाइक ज़रू कर लाइक का मतलब होता है, सपोर्ट सपोर्ट ज़रू कर और चैनल प्रतबाद चैनल को सब्सक्राइ पहली ओबर के बाद, यहाँ पर मिलबॉंट रेनिगर्स का स्कोर दस रन बन तक पहुच चुका है, रोडरी गेज स्टाइक पर है, इंडियान की लड़ी है और रोडरी गेज आप जानते हैं, इंडिया की तरफ से टॉप ओडर बैट्समन है, अब देखना होगा कि यहाँ पार ओपेन करते कैसे हैं, रोडरी गेज सामना करेंगे, देखना होगा कि अब वैल मियूनिक आएंगे मुझे लगता है कि बोलर, क्योंकि पिछला मैच इनों का जो टी-20 मैच था, इंडिया के खिलाब बहुत ही अच्छी परफॉर्म किया था, तो आज मुझे लगता है क फिर से बार वैल मियूनिक को बॉल दिया जा सकता है, कप्तान क्या करेंगे, जी हाँ, यहाँ यहाँ पर बॉलिंग करता हुआ पहली गेंद, इस बार फुल लेंग बॉल था, मिली लिस्टेंग का बार खेल दिया है, मिरारन के तरफ, फिल्डर मौजूद है बॉल को रोग तालिया वैल मियूनिक फिर से बार बॉलिंग करने के लिए तयार, राइट आम बॉल, और बॉलिंग करता हुआ रोडरी गेज को, डाइने हथ का खिलाली को ओवर दवगर बॉल करता हुआ, काफी भैतरिन गेज बाज है, और यहाँ पर बॉल के लिए वेट किया, बॉल को खेल दिया है, पॉइंट या पर बैकवर्ड पॉइंट की तरह फिल्डर मौजूद, दो रन मिलेंगे, और इसी दो रनों के साथ एक स्कोर जो है दीरे दीरे, 12 रनों तक पहुच चुका है, रोडरी गेज दो रन से अपना खाता खोला है, इसी दो रनों के साथ, अच्छी फिल्डिंग वहाँ पर, डिप बैकवर्ड पॉइंट में बहुत ये बढ़िया फिल्डिंग, और थोड़ा सा धीमी पीछ है, बॉल जो है थोड़ा सा लेट बैट पर आ रही है, तो थोड़ा सा वेटेट खेलना पड़ेगा, वेट करके खेलना पड़ेगा, बॉल के अब जो तीन T20 मैच खेले गया है, उसमें सक्सेसफुल बोलर की हिसाब से आप देखे तो वेल म्यूनिक की नाम आता है, और उसी हिसाब से अगर देखा जाए तो रॉड़री गेज एक इंडियन की लाड़ी है, उनके सामने वेल म्यूनिक बॉलिंग टालना है, तो चलिए विकेट मिलने का असार तो बढ़ जाता है, वेल म्यूनिक बॉलिंग करता हुआ, राइटाम ओवर दो विकेट, रॉड़ी गेज को, इस बार पठकी विकेंद, ओ, धोरा सा जो है, पेस से मात खा गया था, कोई रन नहीं मिलेगा, डॉड़ बॉल होता हुआ, बॉल को जोर फिर देख बार बॉलिंग करने के लिए तयार वेल म्यूनिक इस ओवर की पाच्वी गेंद, और सामना करें के फिर देख बार रॉड़ी गेज, इस ओवर भी थोड़ा सा कम रन आएग, अबी तक दो रन आएगा इस ओवर से, और पाच्वी गेंद, राइट आप, ओवर द और इसी दो रनों के साथ स्कोर जो है एक 14 रन बन है एक ओबर 5 गेतों के बाद काफी बहतरीन सोट खेला था अच्छी क्रिकेटिंग सोट गैब में खेला हुआ सोट था यह तो भाई बने रही है हमारे साथ लाइक जरूर कीजिए और चैनल पर चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा फिर से एक बार बॉलिंग के लिए ते यार यहाँ पर वेल म्यूनिक और इस ओबर के आखरी गेत सामना करेंगे रोडरी गेज इस बार गुर्लेंद की बॉल बॉल टपा खाया सीधा विकेट की पर के पास गई अच्छी पेस के साथ बॉलिंग करता हुआ बेल मेनिक आखरी बॉल ओबर के समापती दो ओबर खतम हो चुके हैं दो ओबर के बाद 14 रन बन है मेलबॉन रेनेगेट्स के पीछा कर रहे है 121 रनों का टार्गेट है 122 रन बनाने है अभी यहां पर बाई 108 गेंदो पे 108 रनों की ज़रूरत है मेलबॉन रेनेगेट्स को इस मैच में जीत हासिल करने के लिए तो थैंकियो सो मज़ भाई लाइक करके सपोर्ट करने के लिए इसी तरह भाई लाइक करो और सपोर्ट करो भाई को दो ओबर कम्पलीट हो चुके हैं आज आपको क्या लगता है कि कौन इस मैच में जीत हासिल करेगा मिलबॉन रेनेगेट्स या हैवबॉन हैरिकंस कॉमेंट करके मैं जरूर बता है ये इसके बाद वाला मैच है सिद्नी ठर्नर्स और अड़िलेट स्ट्राइकर्स के बीच तो भाई बने रहे हमारे साथ लाइक जरूर कीजिए और चैनल प्रतबाद चैनल को सब्स्क्राइब जरूर कीजिएगा मॉली स्टैनो आये हैं बॉलिंग डालने के लिए मॉली स्टैनो बॉलिंग करतावार राइटाम अबर्द विकेट बॉल लातावार बॉल को कट कर दिया है पॉइंट और कवर के बीच में से फिर से एक बार बॉल को निकाल दिया है मगर चार रन मिलने नहीं मिलेंगे बहुती बढ़ीया फिल्डिंग दो रन मिल जाएंगे और इसी दो रनों के साथ स्कोर जाए 16 रनों तक पहुँच चुका है मिल्बॉन रेनेगेट्स ओमेन का दो बारे गिंद मॉली नेक्स लगातार बैतरिन बैटिंग करता हुआ बाएहाथ के खिलाडी है और बाएहाथ के खिलाडी हो के लिए मॉली नेक्स के खास करके बाएहाथ के खिलाडी है मॉली नेक्स उनके लिए उफसाइड में पांच फिल्डर लगाया गया है और फिर से बार इस बार लेक्स टेंप पे पीछ हुई गेंग, तो बॉल को खेल दिया, स्कॉयल लेक की तरब रन नहीं मिलेंगे, डॉट बॉल होता हुआ मॉली नेक्स 12 रनों की स्कॉर पे खेल दिया और सामना करेंगे इस बार मॉली स्टैनों की गेंट का मॉली स्ट्रेनो बॉलिंग करता हुआ इस ओबर के अगली गेर फिर से एक बार राइट आप ओबर दो गेर बॉल करता हुआ इस बार वो लेग स्टेंप पे पीछवी गेंती स्विप कर दिया था मगर सौट फ्राइन लेग में फिल्टर मौजूद है कोई रन नहीं डॉट बॉल होता हुआ लगातार यहाँ पर डॉट बॉल जितनी बड़े गे उतने रेनेगेर्स के लिए पेसर बढ़ता जाएगा अगर करेंट रनेट की बात करें तो 6.43 का करेंट रनेट है और हमारे साथ मनेरे मेलवां रेनेगेर्स को अभी भी 105 गेंदो पे 106 रनों की जोड़ा था फिर से वह बॉलिंग करता हुआ मिडल लिस्टेम का बॉल खेल दिया है लॉग अफ की तरफ सिंगल लेके यहाँ पर स्टाइक को रोटेट किया है और इसी सिंगल के सार्थ स्कोर जो है 17 रनों तक पहुँच चुका है दो ओबर 4 गेंदों के बाद तो भाई लाइक का मतलबत है सपोर्ट सपोर्ट जरू कड़े और चैनल प्रत भाई चैनल को सब्सक्राइब जरूर कड़े काफी बैतरीन मैच होता हुआ यहाँ पार रोडरी गेज सामना करेंगे इस बार स्ट्रैनों की गेंद का भाई और दो लाइक दूर है 15 लाइक से तो जल्दी से जल्दी भाई 15 लाइक पूरा कर दो इस ओबर की 5 भी गेंद रोडरी गेज, सामना करेंगे इस बार ओबर दोगेज बॉल करता हुआ, कट किया था पॉइंट की तराफ, मगर गैब निकालने में काविया भी नहीं, डॉड बॉल होता हुआ बात करें, यहाँ पर रोडरी गेज की तो इसी के साथ ओबर की सवामती, तीन ओबर कम्प्लीट हो चुका है, तीन ओबर के बाद 17 रन बने हैं, विदाउट अनी लॉस मिलबॉन ट्रेनिगर्स, तो थेंक यू सो मच भै लाइक करके सपोर्ट करने के लिए इसी तरह भै लाइक करो और सपोर्ट करो भाई को कमाल का मैच चल रहा है, कमाल का मैच है, और देखना होगा कि अभी भी इस मैच में जितने के लिए 102 गिंदों पे 105 रनों की ज़ूरत है मेलबॉन रेनिगर्स को इस मैच में जीत हासिल करने के लिए 102 गिंदों पे 105 रनों की ज़ूरत है फिर से एक बार आए हैं, यहाँ पर बॉलिंग डालने के लिए पहली गिंद इस बार रावंद एगर बॉल करता हुआ, मॉलिनेक्स को कोई रन ने डॉड बॉल होता हुआ तीन ओबर एक गिंद, 17 रन विदाउट एनी लॉस जानते हैं कि आपर मॉलिनेक्स और वेल मुनिक आया हैं बॉलिंग डालने के लिए वेल मुनिक आया हैं बॉलिंग डालने के लिए वेल मुनिक फिर से बार बॉलिंग करता हुआ, इस ओबर की अगली गेल और सामना करेंगी इस बार मॉलिनेक्स देखते हैं, दूनों ही सेम्याट टीम के खिलाड़ी हैं, उस लिए की तरब से खेलते हैं रम दोगेर बॉल करता हुआ, बॉलिनेक्स को इस बार फिर से बार छोटी गें थी, बॉल को खेल दिया, कवर की दिसा में, मगर रन तो यहाँ पर नहीं मिलेंगे काफी टाइट फिलिंग साजाई है, ओफ साइड में, बॉलिनेक्स के लिए रिचल प्रेस्ट जो की विगेट की पार है, काफी सिनियर खिलाडी है, और फिर से बार बॉलिंग करने के लिए तयार वेल म्यूनिक्स बाए हाँआथ के खिलाडी को रंद अगर बॉल करता हुआ, वेल म्यूनिक्स रना बहुत लंबे रना से बॉल करने आते हैं वेल मेरी किस बार पटकी वी गेंटी लेक स्टेम पे पीछ वी गेंट बॉल को खेल दिया डिफ फाइन लेकी तला फार फिल्डर मौजुद है वहाँ पर सिंगल यहाँ पर लेते हुए मौली नेक्स ने इसी सिंगल के साथ स्कोर जो है धीरे धीरे बढ़ता हुआ अठारा रनों तक बन चुका है जिस अंदाज से यहाँ पर सुरुवात हुआ था उस हिसाब से देखा जाए तो थोड़ा सा जो है दो ओवर के बाद थोड़ी सी रन की गती जो है पहला ओवर के ब बॉल के लिए वेट किया खेल दिया बैकवाट पॉइंट की तरफ सिंगल मिलेगा यहाँ पार रहा और सी सिंगल के साथ स्कोर जो है धीरे धीरे बढ़ता हुआ उन्नीस रनों तक पहुँच चुका है तो भाई लाइक जरू करे लाइक का मलद बोता है सपोर्ट सपोर्ट अब जरू करे रिचल प्रीज जोकी कप्तान है और थोड़ी सीनियर के लिए चतिस साल उमर है और अभी तक यहाँ पर माइदान पे कीपिंग करते हैं विकेट कीपिंग करते हुए तो भाई बने रही हमारे साथ लाइक जरू कीजिए और चैनल पर अब चैनल को सब्सक्राइब जरू कीजिएगा राइट आप मोबर दोगर बॉल करता हुए इस बार बॉल के लिए वेट किया आखरी मोमेंट पे बल्ले को फेस कोला बॉल चला गया है थार्ड मेंड की तरफ जहाँ पर वेकार रुआ बॉल को फिल्ल किया है अच्छी थो एक ही रन मिला और लगा थार्ड यहाँ पर लेके स्टाइक को रोटेट करते रही है यह एक अच्छा नियम है तो चलिए फिर से एक बार वेल ब्यूनिक बॉलिंग करता हुए इस बार की चौतिक गेंद और सामना करेंगे इस बार रोड्री गेज है डाइने हैट को खिलाडी को रावर दोगर बॉल करता हुए इस बा गेज और चार ओवर खतम हो चुका है चार ओवर के बाद 20 रन बने हैं विदाउट एनी लॉस तो भाई धोरा सा धीमी स्टार्ट मगर ज़रूरत है रन उतने अच्छे नहीं है अभी भी यहाँ पर 96 गेदों पे 102 रनों की ज़रूरत है तो भाई लाइक करो और लाइक का मल पता है सपोर्ट सपोर्ट अब है ज़रूर करोगा है काफी बढ़ी आप मैच चल रहा है 102 रनों की ज़रूरत है 96 गेंदो पे अब देखना होगा वैकर हुआ फिर्स एक बार आया है बॉलिंग डालने के लिए अपना दूसरा ओवर डालेंगे पहली ओवर में 10 रंद दिये थे और ये उनका दूसरा ओवर है अब देखना होगा कि वैकर हुआ जो है अची उचाल के साथ बॉल को डिफेंड कर दिया है बॉल चला गया कवर की दिसा हमें रं तो नहीं मिलेंगे तो भाई लाइक ज़रू करो लाइक का मलत बता है सपोर्ट सपोर्ट हमें ज़रू करोगा चैनल प्रणद में चैनल को सबस्क्राइब पर ज़रू कर लेना चार ओवर एक गेंद हो चुके है फिर सेक बाड़ी सबर की दूसरी गेंद वैकर हुआ बॉलिंग करने के लिए तैया सामना करेंगे इस बार मॉल इनेक्स राइट हैंड रावंद विगर बॉल करता हुआ इस बार हाँ में खेल दिया बॉल को फिल्टर मौजूद मगर बॉल बैट का किनारा लिया चला गया थार्ड में की तिसा में लगा था कि बॉल जो है पॉइंट की तरफ गया है मगर बॉल चला गया था यहां पर थार्ड में की तरफ एक ही रण मिलेगा और इसी एक रण के साथ स्कोर जो है दीरे दीरे बढ़ता हुआ 21 रण मन चुका है तो चलिए देखते हैं बढ़े रहिएगा लाइक ज़रूर कीजेगा और चैनल पर दोबच चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजेगा इस ओबर की तिसरी गेन जी हां इस ओबर की तिसरी गेन वैकर हुआ बॉलिंग करते के लिए थे यहां रोड डिगेज है सामने रोड डिगेज के सामने लेंद बॉल था अफसाइड में पीछवी गेंद बॉल को खेल दिया पॉइंट की दिसा में रन तो नहीं मिलेंगे तो लगा था र अच्छी गेंद बाजी यहां पर वैकर हुआ का तो लाइक ज़रू करो अच्छे अल पर चैनल को सब्सक्राइब ज़रू कर लेना और रोड डिगेज ने हाओ बैखेल दिया आई बॉल को फिल्डर नीचे है मगर कैच नहीं ले पाए यहां पर देखना होगा दोने रोड डाइरेक्ट थो विकेट पर लगा और मुझे लगता है यहां पर मॉलिनेक्स कप्तान कप्तान तोड़ा सा खत्रे बे दो रन की कोसिस थी और डाइरेक्ट थो विकेट पर लगा हाओ मैं बहुत देर तक बॉल था कैच ड्रॉप हुआ है कैच ड्रॉप हुआ है मगर रीचा गोस मुझे लगता है कि रीचा गोस ने यह थो किया था हैवट हैरिकंस का रीचा गोस ने यह थो किया था जो कि डाइरेक्ट विकेट पर लगा और यहाँ पर विकेट जी हाँ यहाँ पर विकेट मॉलिनेक्स का बहुत बड़ा विकेट मॉलिनेक्स का रीचा गोस ने डाइरेक्ट थो किया था नॉन स्टाइकें पर और मॉलिनेक्स आउट होके पैविलियन की तरब जाता हुआ कप्तान सोला रन, सोला गेदो पे सोला रन करके या पर मॉलिनेक्स रन आउट होता हुआ रीचा घोस की डाइरेक्ट थ्रो से तो भई लाइक करो और चैनल प्रत अब चैनल को सब्सक्राइब करो मेलबॉन रेनेगेट्स इस ओमेंस का पहला विकेट गिरता हुआ 21 रनों पे एक विकेट आउट हो चुके हैं चार ओबर चार के दो के बाद तो भई हमारे साथ जो भाई जुड़े हुए हैं सभी कबल लगए लाइक जरूर करो और चैनल प्रत अब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना बैतर इने मैच होता हुआ पहला विकेट जाने के बाद अब देखना होगा कि और कौन आते हैं बैटिंग करने के लिए आने वाले खिलाडी हैं कन वेब जी हाँ वेब आये हैं नए बैट्समन और वेब अकि एगर बात करें तो सिड्नी सिकसर के खिलाब बिग बैस 2020 में इनोंने 48 रनों के जबरदस इनों के लिए था मेलबॉर्ण याँ पर स्ट्राइकर्स के खिलाब जी हाँ मेलबॉर्ण स्ट्राइकर्स के खिलाब इनोंने 54 रनों के जबरदस का पारी खिला था तो तोला अनफर्चुनेट है कॉर्टनी वेब आये हैं नए बैट्समन अब देखना होगा कि कॉर्टनी वेब अपकी पहली गिंद वाइड बॉल था यहाँ वाइड बॉल था और लेक स्टेब से थोड़ी सी बाहर बॉल वाइड बॉल था रोड़नी गेज हाँ स्ट्राइक पे एक विकेट इस बार रोड्री गेज है स्टाइक पे सामना करेंगे इस बार वैका रुवा की गेंद का वैका रुवा आपने दूसरी ओबर डालना है और सामना करेंगे इस बार रोड्री गेज डाइने हाथ का खिलाडी को ओबर दुविकेट बॉल करता हुआ वह कर हुआ तो बहीं हमारे सात जो बबाई बनें वैए सबीकोब लिख़षद लाइक जरू करें और चैनल पर दो चैनल को सब्सक्राइब जरू करें फिरसे वबाली करता हुआ इस बार फुल लेंद की बॉल सुर बॉल था बॉल को खेल दिया डीब मिड़ विकेट की तराफ फिल्डर मौझूद है एक ही रड़ मिलेगा आगणी बॉल पे सिंगल लेके ओबर की समापती हो चुके है मेलबॉंड रेने गट्स का स्कोर 24 रड़ एक विकेट के लुकसान पे पहला विकेट मौली नेक्स का गया रणोड रीचा गोस का एक जबरदस थ्रोप कैच मिस किया था हाव में खेल दिया था या पर रोडरी गेज ने और हाव में खेलने के बाद रीचा गोस से नीचे थे कैच नहीं ले पाए मगर डाइरेक्ट थ्रोप विकेट पे लगा नौन स्टाइकेट पे दो रणों की कोसिस बे आउट हो गया है मौली नेक्स तो देखना होगा कि पांच ओवर हो चुके हैं अभी एक ओवर बागी है पावर प्ले के और इस एक ओवर में कितने रण बनते हैं तो चलिए भाई हमारे साथ जो भाई बने हुए हैं सभी को बने को लाइक करो और चैनल प्लत पर चैनल को सब्सक्राइब करो काफी बैतारी ने मैच होता हुआ पहला विकेट मैच में जीत हासिल कर पाता है की नहीं मॉली नेक्स आउट हो चुके हैं और उनके जगाबे आएं कॉर्डनी वेब अब देखना होगा कि कॉर्डनी वेब है स्टाइक पे डाइने हाथ के खिलारी है डाइने आत का खिलारी को मॉली स्टेनो बॉलिंग करते हैं मॉली स्टेनो बॉलिंग करने के लिए तेयार और सामना करेंगे इस बार वेब स्पिनर है राइटाम ओबर दोगर बॉल करता हुआ स्वार बॉल था बॉल को बैक फूर्ट बे जाके खेल दिया डिप स्कॉयल लेकी तरफ दो रन की कॉल है मगर यहाँ पर दो रन कम्प्लीट करता हुआ मौहती उंदा तरीके से यहाँ पर दो रन ले चुके हैं और इसी दो रनों के साथ स्कोर धीरे धीरे बनता हुआ 27 रनों तक पहुँच चुका है जरूर कीजिए और चैनल पर दो चैनल को सबस्काइब जरूर कीजिएगा फिर सेवाँ बॉलिंग करता हुआ इस बार ओ सिट समझ नहीं पाए थे बॉल को हाव में बॉल बहुत देर तक था मगर फिल्डर वहाँ पर आस पास कोई फिल्डर नहीं था नहीं तो दिक्कत हो सकता था फ्लाइटेट गें थी समझ नहीं पाए थे बल्ले का किनारा लिया था हाव में बहुत देर तक बॉल था मगर फिल्डर नहीं थे वहाँ पर कोई जहाँ पर बॉल गीरा खुसकिस्मत रही यहाँ पर वेब फिर से एक बार बॉलिंग करता हुआ इस बार बैकपूट बेगा है कट करने की कोसिस बाल चला गया कवर की दिसा में कोई रन नहीं डॉड बॉल होता हुआ और इसी डॉड बॉल के साथ तो पांच ओबर चार गिदे हो चुका है पांच ओबर चार गिदे के बार 27 रंड एक विगेट के लुकसान पे तो भाई जीनों ने भी तक लाइक नहीं किया बाई सभी को बलूँगा लाइक करो और चैनल पर दो चैनल को सबस्क्राइब करो फिर से एक बार WBBL का ये सात्मा एडिसन का इस 2021 का दूसरा मैच जो की खेला जा रहा है मेलबॉर्ण रेनेगेट्स और हैवट हारकन्स के बीश्च इस बार हाव में खेल दिया था बोलर के बगल से निकालने की कोशिस बहुत ही बढ़िया फिल्डिंग और सिंगल मिल चुका है और इसी सिंगल के साथ स्कोर जो है दीरे दीरे बढ़ता हुआ 28 बन बन चुका है तो थोड़ा सा दिक्कत फेस करता हुआ मेलबॉर्ण रेनेगेट्स अच्छी गेंदबाजी करता हुआ या पर मॉली स्टैनो मॉली स्टैनो का यह दूसरा ओवर है या आक्री बॉल इस ओबर का और साम ना करेंगे इस बार रोडरी गेज राइटाम ओबर दो गिर बॉल करता हुआ इस बार हाँ में खेल दिया बॉल को डिप मिटविए दिसा में वन बाउंस चार रनों के लिए वन बाउंस सीमा रेके के बार चार रन मिल गया है रोडरी गेज को और इसी चौके के साथ स्कोर भी 32 रनों तक पहुँच चुका है छे ओबर के बाद बहुत ही उंदा स्थ रोडरी गेज का रोडरी गेज इसी चौके की मदद से पहुँच चुका है 12 रनों की स्कोर पे अब दोनों के बीच अभी भी यहाँ पर मेलबॉंड रेनेगेट्स को इस मैंच में जीत हासिल करने के लिए 84 गेंदों पे 90 रनों की जोरत है क्या लगता है आपको क्या ही है मैच रेनेगेट्स जीत पाएगा कॉमेंट करके मैं ज़रूर बताए भाई और चैनल पर दोनों के सब्सक्राइब ज़रूर करें लाइक करें और दो लाइक दूर है 15 लाइक से 15 भाई अमारे साथ जुरे हुए हैं और 15 लाइक यहाँ पर नहीं हुए सिर्फ दो लाइक बाद है बॉलिंग पर तब दिली बॉलिंग पर चेंजेज हुए हैं और मुझे लगता है बॉलिंग पर नए बोलर आया हैं बॉलिंग डालने के लिए निकोला कैरी जी हाँ निकोला कैरी आया है निकोला कैरी की पहली गेंद कॉड़नी वेब ने चोका लगा दिया है फिर से बाद बॉलिंग के लिए थे या निकोला कैरी निकोला कैरी काफी अच्छी बोलर है और बैटिंग भी अच्छी कर लेती है मगर आज निकोला कैरी के बला नहीं बोला है देखना होगा कि बॉलिंग में क्या करते हैं फिर से एक बार लेंद बॉल बॉल को खेल दिया मिडॉन के पास कोई रन नहीं मिलेगा डॉट बॉल होता हुआ निकोला कैरी अपना पहला ओबर करता हुआ छे ओबर दो गेंदों हो चुके हैं छे ओबर दो गेंदों के बाद मेलबॉर्ण रेनेगर्स का स्कोर्ट जो है विकेट कीपर खुद जाके डिचल प्रिस्ट खुद जाके बाल को फिल्ड किया है एक ही रन मिलेगा और इसी एक रन के साथ स्कोर्ट बोर्ड धीरे धीरे बरता हुआ साइं 30 रनों तक पहुँच चुका है अब देखना होगा कि रोडरी गेज क्या स्कोर्ट जो धीमा हो चुका है उसको थोड़ा सा गती दे पाते हैं कि नहीं रोडरी गेज है डाइने हाथ के खिला रही है और उनको बॉलिंग करता हुआ इस बार गुडलेंड की बॉल थी थोड़ा सा हट के लेक स्टेम पे जाके बॉल को खेल दिया है सिंगल मिलेगा और इसी सिंगल को साथ स्टाइक को रोटेट किया है रोडरी गेज ने और इसी सिंगल के साथ स्कोर भी यहाँ पर बनता हुआ 38 रण एक विकेट के लुकसान पे इस बार स्टाइक पे है कॉर्टनी वेब जीनोंने चौका लगाया है अब देखना होगा कि दूसरा चौका लगा पाते हैं की नहीं निकोला कैरी की गेर ओवर दो विकेट बॉल करता हुआ गुडलेंद की बॉल अंदर की तरह पाई बॉल को खेल दिया इस कोईले की तरह आपर दोड़ पड़े हैं और सिंगल भी मिल चुका है और इसे सिंगल के साथ इसकोर जो है 6 ओवर 5 गेंद के लिए बाद 49 रण एक विकेट के लुकसान पे 7 ओवर चल रहा है और 49 रण बन चुके है अब यहां से अभी भी 83 रणों की जोड़ रहता है इस मैच में जीत हासिल करने के लिए निकोला कैरी बॉलिंग करने के लिए तया रोडरी गेज है स्टाइक पे राइट आम ओबर दोगेट बॉल लाता हुआ लेक स्टेम पे पीछवी गेंद और यहां पर वाइड बॉल का इसा राम प्यार का और इसी वाइड के चलते एक अतिरीक्त रण स्कोर पर जितने अतिरीक्त रण बढ़ेंगे उतना अच्छा यहां पर मिलबॉन रेनेगेट का 40 रण एक विकेट का लुकसार पे निकोला कैरी आखड़ी बॉल डालता हुआ और सामना करेंगे इस बार रोडरीगेज राइट आप ओबर द विकेट बॉल डालता हुआ मिलब इस टेम का बॉल खेल दिया है कट कर दिया है बॉल को एक्स्ट्र कवर की दिसा में फिल्डर मौझूद है दो रण जी आपर दो रण कंप्लिट करता हुआ रोडरीगेज और इसी दो रणों के साथ 42 रण बन चुका है साथ ओवर के बाद इकोलमी रेट किया यापर कार्ड रण ररिटके अगर बात करेता है तो छे क कार्डेट रर्ण ररिट चला है इसी छे की कार्डेट रर्ण रर्ण ररिट अगर चलता रहेगा तो अलाम से मैच जीत सकता है मिल्बॉन रेनेगेज विकेट ना खोने दे यापर से तो चलिए देखते हैं बाई बने रही हैं अमारे साथ लाइक जरूर कड़े लाइक का मतलब बता है सपोर्ट सपोर्ट जरूर कड़े साथ ओबर कंप्लीट हो चुके हैं साथ ओबर के बाद मेलबॉन रेनेगर्स का स्कोर 42 रंड एक विगेट के लुकसान पर मैदान पर हैं कॉटनी वेब और रोडरीगेज दोनों ही काफी अच्छी खेलती हैं और देखना होगा फिर से एक बार भेल म्यूनिक जी हाँ अपनी जो तेज गिंदबाज है उसको लाते वे रिचल प्रिस्ट लगातार बालिंग पर चेंजेस कर रहा है इस बार रिचल प्रिस्ट ने वेल म्यूनिक को बालिंग पर बुलाया गया है क्योंकि सामने है कॉटनी वेब डाइने हाथ के खिलारी को ओवर दो गेर बालिंग करता हुआ वेल म्यूनिक इस बार फुल लेंद की बॉल थी अच्छी योड कट डालने की कोशिस मगर फुल टॉस में बॉल को खेल दिया है कवर की दिसा में रन नहीं मिलेंगे अच्छी जगा पे बॉलिंग कर रहे हैं यहां पर भेल मीडिक एक लाइन और लेंद पकड़के बॉलिंग डाल रहे हैं फिर से बार इस बार की दूसरी गेंद भेल म्यूनिक तयार है बॉलिंग डालने के लिए और सामना करेंगे फिर से एक बार कॉड़नी वेव राइट आम ओवर्ड़ विगे बॉल करता है इस बार पाटकी भी गेंद थी है सौट उतनी जड़दार तरीके से बल्ले पे नहीं है यह बॉल मगर बॉल बैट का एज लिया था और बोलर के बगल से बॉल निकल गया कवर के दिसामें रन तो नहीं मिले मगर थोड़ा सा हावा में बॉल बहुत देर तक था क्याज का चांस बन सकता था हाप चांस था बोलर के लिए कॉटन बोल्ड का चांस बना था फिरसक बार वेल म्यूनिक बॉलिंग कर दिया था या राइट आप ओवर दो विगेट बॉल ललता हुआ साबना करेंगे इस बार कॉर्णी वेब सौटन बलेंग बॉल डख किया बॉल को सीधा विगेट की पर के पास कोई रन नहीं डॉड बॉल होता हुआ लगाता अची गेन बाजी यहां पर वेल म्यूनिक का विगेट भ़ले ही ना मिला हो मारं पेर थोड़ा सा रुक लगा है कारें रन नेट की बात करें तो कारें रन नेट जो है पास दोसंबला आठ सुनिये का कारें रन ने चल रहे है अभी भी 80 रनों की जुरूरत है यहां से मिल्बॉन रेनेगेट्स को मैच जीतने के लिए तो फिर से बार बॉलिंग के लिए थे यार इस ओबर की अगली गेंट राइट आप ओबर दो विकेट बॉल करता हुआ इस बार फिर से पटकी वी गेंट थी सुवार बॉल था सुवार बाउंसार सीधा रिचल प्रिस्ट रे विकेट कीपर के पास कोई रन नहीं लगाता है अच्छी गेंट बाजी करता हुआ यहां पर वेल मुनिक साथ ओबर चार गिंदों हो चुका है साथ ओबर चार गिंदों के बाद 42 रन एक विकेट के लुकसान पे बना है तो भई बने रही है हमारे साथ लाइक ज़रूर कीजिए और चैनल पर दो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा बैतर इनम मैच होता हुआ फिर तेक बार वेल मुनिक बॉलिंग करता हुआ इस ओबर के अगली के और इस बार लेक स्टेम पे पिछुई गेंद वाइट बॉल का इसारा आम प्यार का थोड़ी सी बाहर और वाइट बॉल का किसी सारा किया है आम प्यार ने और इसी वाइट बॉल के साथ है एक कतिरी की तरानी स्कोर बोर पे जूरता हुआ 43 रन बन चुके हैं एक फिकेट के लुकसान पे 7 और 4 के दुगबाद मेलबॉन डेनेगेट्स को अभी भी 89 रनों की जूरत है आपको क्या लगता है कि इस मैच में कौन जित सकता है कॉमेंट करके आपे जरूर बताए ये बाई और चैनल पर दोबाद चैनल को सब्स्क्राइब पे जरूर कीजेगा फिर सेक बार भैल विनिक बॉलिंग करता हुआ इस ओबर की पाच मेंगेट राइट आप ओबर दोबिकर बॉल करता हुआ कॉर्णी वेब को कॉर्णी वेब निसको मिड़ान के तरफ खेला है फिल्डर मौजूद है तिस गजगे दाइरे का अंदर कोई रण नहीं मिलेगा डॉट बॉल होता हुआ तो भैल लाइक जरूर करें लाइक का मंदबत है सपोर्ट सपोर्ट जरूर करें और दो लाइक दूर है से पंदरा लाइक से आप लोग देखते हैं पंदरा लाइक तक कौन भाई हमें जल्दी से जल्दी पहुचाता है कमाल का मैं चल रहा है इस ओबर की आखरी गेन जी हाँ इस ओबर की आखरी गेन और सामना करेंगे इस बार कॉटनी वेब अपना बैट को चेंज किया है कॉटनी वेब ने क्योंकि पिछला बाल पर थैंक्यू सो मज़ भाई लाइक करके सपोर्ट करने के लिए वेल म्यूनिक है बोलर याँ पर बॉलिंग करता हुआ अगरी गेन और इस बार कॉटनी वेब ने हाँ में खेल दिया है बोल को फिल्डर नीचे है और याँ पर वे गेर्ड बाइब बैट चेंज करते हुए बढ़ा सोर लगाने की कोशिस बे आउट होता हुआ याँ पर वेल म्यूनिक की गेन पर कॉटनी वेब अच्छी गेन गुडलन की बॉल और थोड़ा सा स्टेप आउट करके सौट को खेला था फिल्ड गिरता हुआ मिलबॉर्ण रेनेगर्ट का आठ ओवर कंप्लीट हो चुके है आठ ओवर के समापती के बाद मिलबॉर्ण रेनेगर्ट सोमन का स्कोर तैहां 40 रंद दो विकट के लुकसान पर यहाँ पर नो बॉल चेक किया जा रहा है वई नो बॉल को जाचा जा र रहा है मुझे लगता है कि यह नो बॉल है नो बॉल है यह नो बॉल है और यहां पर नो बॉल है कि नहीं चेक किया जा रहा है अगर नो बॉल है तो जी यहां यहां पर नो बॉल फ्री हिट आउट तो नहीं है और फ्री हिट भी मिल गए जी हाँ यहाँ पर आउट तो नहीं है मंगर free hit भी मिल गए जी हाँ यहाँ यहाँ पर आउट तो नहीं है और free hit भी मिल गए वेल म्युनिक की gain तो भई बने रहे आमने साथ लाइक जरूर कीजिए और चैनल परद बाँ चैनल को subscribe जरूर कीजिएगा अब फ्री हिट या पार फ्री हिट है वेल म्यूनिक का सामना करेंगे कॉट्णिफ वेब आक्री बॉल और सामना करेंगे कॉट्णिफ वेब राइट आम, ओवर दे विकेट बॉल करता हुआ, कॉर्णिव वेब को, कॉर्णिव वेब ने विकेट छोड़ दिया है, छोड़ के खेल दिया है, डीप मिट विकेट की तरह दिसा में, दो रन निस्पिल्ड हुई, और नहीं आपर सिंगल ही मिलेगा, दो रन की कॉल थीम जरूर करो भाई, थेंक्यो सो मज भाई, लाइक करके सपोर्ट करने के लिए, आट ओवर के बाद 45 रन मने है, एक विकेट के लुक्सान पे, कॉर्णिव वेब 4 रनों की स्कोर पे है, और जहां पर रोड्री गेज 16 रनों की स्कोर पे खेल रही है, अमारे साथ बहुत सारे भाई जूर चुके हैं, सभी गोलों को भाई लाइक जरूर करें और चैनल प्रतवाई चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, काफी बड़िया मैच होता हुआ, झाल, इस बीन स्कोर बाउमेक हैं. झाल सब्सक्राओ करें आप है, बंदा सब्सक्राइब एख सरह को जरूर मैच होँ़ है, आपा सnt एने ages to 12 मेचों ओ strangely को मैच है तो चलिए भाई बने रही आगा हमारे साथ लाइक जरूर कीजिएगा और चैनल प्रदबर चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा आट वाद दो गिंद हो चुके हैं आट वाद दो गिंद के बाद 46 रन एक फिकेट के लुकसान पे इस बार कॉड़िव वेब के सामने यहाँ पर बॉलिंग डालेंगे एमेए स्मित जो की एक स्पीनर है इस ओबर की अगली गेद बॉलिंग करता हुआ इस ओबर की तिसी गेद है इस बार लेक स्टैन से बाहर बॉल कर दिया है वाइड बॉल का इस सामना प्यार का और इसी वाइड बॉल के चलते एक फिकेट के लुकसान पे आट ओबर दो गेदों के बाद बॉलिंग करता हुआ इस ओबर की अगली गेद एमे स्मीथ राइट आम ओबर दिविकेट बॉल आता हुआ इस बार स्टैप आउट करके खिल्डी की कोसी से बागर बॉल चला गाए बिडॉन के पास कोई रन नहीं में लगा डॉट बॉल होता हुआ एमे स्मीथ बॉलिंग करने के लिए तैयार और सामना करेंगे इस बार कॉटनी वेब कॉटनी वेब और इसी चौके की मदद से स्कोर जो है 51 रनों तक पहुँच चुका है वैं 50 रन हो गए बेलबॉन रेनेगर्स की एक फिकेट के लुकसान पे 8 ओवर 4 गेंदों के बाद आज जिस तरीके से यापर बेलबॉन रेनेगर्स ने सुरुवात किया है तो लगता है कि इस मैच में जीत हासिल जरूर करेगा क्योंकि रोडरी गेज अभी भी बढ़करार है यहाँ पर 17 रनों की स्कोर पे और दूसरी तरब यहाँ पर कॉर्टनी वेब भी यहाँ पर 12 रनों की स्कोर पे खेल रही है एमे स्मीथ फिर से बार बॉलिंग कर लेंगे लिए तैयार इस ओबर के पांच में गेद और सामना करेंगे इस बार कॉटनी वेब राइट आम ओवर दूगेट बॉल करता हुआ इस बार बैकपूर में गया बॉल को खेल दिया है कवर की दिसामे और कोई रन नहीं डॉट बॉल होता हुआ डॉट बॉल होता हुआ और इसी डॉट बॉल हो के साथ आट ओबर पांच गेदों के बाद एक कावन रन एक विकेट के लुकसान पे कॉटनी वेब फिर से बार सामना करेंगे इस बार एमे स्मीथ की गेंद का आकरी गेंद इस ओवर की 21 रनों की अभी भी जोर रहा था इस मैच में जीत हासिल करने के लिए कॉटनी वेब और फिर से एक बार फ्लाइटेट गेंती आगे निकल के आए स्टेप आउट करके खेल रही है कॉटनी वेब सिंगल मिलता हुआ और इसी सिंगल के साथ ओबर की समापती नो ओबर की समापती पर स्कूर जो है 52 रनों तक पहुँच चुका एक विकेट के लुकसान पर तो बही हमाले साथ जो बने हुए है सभी को बने हुए है लाइक जरूर करें और चैनल पर दो बही चैनल को सब्सक्राइब पर जरूर करें मिलबॉन और रेनिगेट्स ओमेन को अभी भी इस मैच में 70 रनों की जोड़ा था है 66 गेंदों पर तो क्या लगता है आपको कौन ये मैच जीतेगा कॉमेंट करका मैं जरूर बताइए और जीनों ने अभी तक लाइक नहीं किया है सबी को बोलूंगे कि और 4 लाइक दूर है 20 लाइक से जल्दी से जल्दी बाई 4 लाइक जलूर पुरा कर दे बने रहेए बाई लाइक जरूर कीजिए और चैनल पर दो बाई चैनल को सबस्क्राइब पर जरूर कीजिएगा बहतरीन मैच होता हुआ मेलबॉर्ण रेनेगर्ट्स के लिए आज हैवाट हरिकन्स ने पहले टॉस जीता था टॉस जीत के पहले बैटिंग करने का फैसला किया बैटिंग करते हुए 121 रन बना है वो भी पूरी टीम उनकी पूरी टीम जो है वो आउट हो चुकी है और उसकी जवाब में यहाँ पर बैटिंग करता हुआ मेलबॉर्ण रेनेगर्ट्स बॉलिंग करता हुआ कॉर्णी वेब को स्पीनर है और बॉल को खेल दिया है कवर की दिसा में कोई रन नहीं डॉट बॉल होता हुआ मोलेनी सेसा मोलेनी जो की आज खेल रही है प्लिंग इलेमेंन में सामिल किये गए है तो चलिए बने रहीएगा कॉर्णी वेब फिर से बार सामना करता है सासा मोलेनी की गेंद का और लगाता दो गेंदे डॉट खेल दिया है और इसी दो गेंद पे नौ अबाद दो गेंद हो चुका है अगली गेंद सासा मॉलेनी का इस बार आगे निकल के आए स्टेप आउट करके बॉल को खेल दिया है लॉग ओन की दिसा में सिंगल मिलेगा और इसी सिंगल के साथ स्टाइक को रोटेट करता हुआ और इसी एक रन के साथ स्कोर जो है 33 रनों तक पहुँच चुका है एक विगेट के लुकसान पे इस बार रोडरी गेज जो की 17 रनों की स्कोर पे खेल रही है सामना करेंगे इस बार सासा मॉलेनी की गेंद का सासा मॉलेनी जो की एक रायर टैम लेग स्पिनर है बॉलिंग करता हुआ राय टैम ओपर दो विगेट बॉल लाता हुआ इस बार फ्लाटेट गेंद करने की कोसीज मगर फुल टॉस में बॉल नो बॉल जरूर होगा मगर खेल दिया है बॉल को कवर की उपर से दो रण यहाँ पर मिल जाएंगे देखना होगा कि आमपयर इसको नो बॉल देते हैं कि ने जी आई यहाँ यहाँ बॉल मी रहा है तो नो बॉल के साथ फ्री हिट भी मिलेगा वाई फ्री हिट भी मिलेगा नो बॉल के साथ तो भाई बने रही हमारे साथ लाइक जरूर कीजिए और चैनल पर दोबाई चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा बहतरीन मैच होता हुआ यहाँ पर बने रही है फिरसे एक बार मॉलनी की गेंद इस बार आगे निकलके क्लेन बॉल डोडरी केज मगर यहाँ पर फ्री हिट था तो यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं होगा बॉल्ड हो गये थे मगर यह फ्री हिट था तो यह तो आउट नहीं होगे स्टेप आउट करके बड़ा सॉट खेलने की कोशिस क्या था मगर क्लीन बोल्ड हो गये थे फ्रीड बाला बॉल था तो कोई दिक्कत नहीं है मगर इस बार फिर से बार बॉलिंग कर लिए थे यार इस बार आगे निकल के आई बॉल को खेल दिया गैब में कवर एक्स्टर कवर की दिसा में डिप एक्स्टर कवर में कोई फिल्डर मौदर नहीं है चार रन चार रन मिल गया है यहाँ पर कॉटनिफ वेब को और इसी चौके के मदद से स्कोर जाए 60 रनों तक पहुँच चुका है एक फिकेट के लुकसान पे कविक कमाल का सौट यहाँ पर कॉटनिफ वेब का थोड़ी सी स्टेप आउट किया और बॉल को अच्छी गैब में खेला हुआ सौट कवर और इक्स्टर कवर के बीच में से बॉल को निकाल दिया है चार ररों के लिए फिर से बॉलिंग करता हुआ इस ओबर के अगली गेंद और बॉल को खेल दिया है कवर के दिता हमें भाग चुके हैं मगब बॉल रन ने से मना किया या पर रोडरी गेज ने तो कोई रन नहीं बना है और इसी के साथ 10 ओबर कंप्लीट जी हाँ 10 ओबर कंप्लीट हो चुके हैं 10 ओबर के बाद मिल्बॉन रेनिकर्स ओमेंस का स्कोर जाए 60 रन एक विकेट के लुकसान पर बना है कौटनी वेब के अगर बात करें तो काफी कमाल की बैट्समन है और कौटनी वेब पिछली मैच में पिछली जो WBBL मुकाबले होए 2020 में तो काफी अच्छी वेटिंग किया है इनका दो जो है चार पाडिया जो है 13 मैचों में चार पाडिया इन्होंने 50-30 के उपर रन बनाए एक मैच में 50 भी किये एक मैं 46 भी बनाए और देखना होगा कि आज यहाँ पार रेनेगेट्स उनसे वही पारी का उम्मीद लगाएंगे बैटिंग इनका काफी अच्छा है इन्होंने मेलबॉन रेनेगेट्स के लिए यहाँ पार 49 मैच खेल चुके हैं 49 मैचों में 25 की औसद से इन्होंने 556 रन बनाए है स्टाइक रेनेट 103 का तो भई यहाँ पर देखना होगा कि आज यहाँ पर क्या कमाल करते हैं कॉर्डिव वेब दूसरी तरब रोडरी गेज की बात करें तो रोडरी गेज अपना डेबिय किया है और देखना होगा 10 ओवर हो चुके है तो यहाँ पर थोड़ा सा जो है मैच फिर से दोवारा स्टाट होता हुआ मैच जो है दोवारा से स्टाट होता हुआ तो भाई जिरों अभी तक लाइक नहीं किया बाई और तीन लाइक दूर है तो इतने हैं बाई कौन भाई है जो यहाँ पर हमें 20 लाइक तक जल्दी से जल्दी पहुचाता है तो भाई बने रहे हैं अमरे साथ लाइक जरूर कीजिए और चैनल पर दबाई चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा राइट आम ओवर दो विकेट बाल करता हुआ इस बार फुला लिंद बॉल था बॉल को लेक स्टैंप पे जाके बॉल को खेल दिया है ऑफसाइड बे कोई रन ने डॉट बोल होता हुआ तो बैतरीन गेंद बाजी यहाँ पर चल रही है इस बार दस ओबर एक गेंद हो चुके हैं एक्साट रन एक विकेट के लुग सान के नहीं बोला नीकोला कैरी फिर सिक बार आया है «बॉलनिंग डालने के लिए» पहली ओवर में 9 रन दिया थे तो दुसरी बार इंको दूसरा ओवर दिया गया है अब देखना होगा निकोला कैरी बॉलिंग करने के लिए थे या राइट आप ओवर द विकेड रोड्री गेज को रोड्री गेज ने बौल को खेल दिया इस बार हामें खेला है बॉल को करके मैं जरूरू बताइए कि क्या लगता है आज इस मैच में रोडरी गेज क्या अपना 50 रन कर पाएगा अपना डेबियू मैच में क्या रोडरी गेज अपना 50 रन कर पाएगा बिल बॉंट रेनेगेट्स के लिए इस बार थोड़ी से अच्छी गेंद आपसाइड में दोनों ही जो बल्लेवाज है काफी अच्छी तरीके से बैटिंग कर रहे है जब भी सिंगल मौका मिल रहा है बड़ा सौट लगा रहा है नहीं तो सिंगल रोटेट करके खेल रही है पिर से बार कॉडनी वेप सामना करेंगे इस बार लेक्स टैंप पर पीछ वी गेंज बाल को खेल दिया फाइन लेग कि तरफ सिंगल दो रन की जी हां दो रन की मांगया और यहां पर दो रन लेता हुआ और इसी दो रनों के साथ इस स्कोर जा है यहाँ पर बनता हुआ 68 रन एक विकेट का लुक्सान पर अभी भी इस ओवर में दो गेंदे बाकी है अब देखना होगा कि यहाँ पर इस दो गेंदों पर एक बड़ा सौट लगता है कि ने तो भाई जिनो नहीं अभी तक लाइक के नहीं किया भाई सबीको वलुक्त गड़ा का लाइक का मालदा बता है सपोर्ट सपोर्ट हमें ज़रू करो हो और चैनल प्रता है चैनल को सबस्काइब ज़रू कर्ड़ाओ निकोला कैरी फिर से बार राइड आप, ओबर देगर बॉलिंग करता हुआ, कॉर्णी वेब को, कॉर्णी वेब ने इस बार बॉल को खेल दिया, लोग ओन की दिसा में, लगातार यहां पर सिंगल लेते हुए, दोनों ही बैट्समेन, स्टाइक को रोटेट करते हुए, थेंक पर हमें 20 लेक तक जल्दी से जल्दी पहुचाता है, निकोला कैरी फिर से बार बॉलिंग करता हुआ, इस बार ओबर इस बार लेक्स टेम पर पिछवी गेद, वाइड बॉल का इस अराम प्यार का, और इसी वाइड के साथ, 70 रन पूड़े हो चुके हैं, मेलबॉन यहाँ पर 70 रन एक विगट के लुकसान पर, तो भई हमारे साथ बने रहे हैं, लाइक के जरूर कीजिए, और चैनल पर दबार चैनल को सब्सक्राइब है, जरूर कीजिएगा, निकोला कैरी आखरी बॉली सोबर की, इस बार लिंद बॉल था, खेलने की कोशिस किया था, य सिंगल लेता हुआ, और इसी सिंगल के साथ स्कोर जो है धीर धीर बढ़ता हुआ, 11 ओवर के बाद, 71 रन एक विगट के लुकसान पर, शो Ved Noحد भीतनी, 54 थाल सकता है ये हुआν हुआ होंते विगर के लिवट, 30 विपने की, खेलने के बुल ओग कि जएक Twol सब्टो है झाल झाल कर दो तो चलिए वह बने रही हमारे साथ था और लगातार अच्छी गेंद बाजी चल रही है 11 ओबर 4 गेंदे हो चुके हैं 11 ओबर 4 गेंदों के बाद 76 रन बने हैं एक विकेट के लुकसान पर मिल्बॉर्ण रेनेगेट्स को अभी भी 46 रनों की जोड़ रहता है 50 गेंदों पर अब देखना होगा कि यहाँ पर बॉलिंग करना है वेल्म्यूनिक और यहाँ पर फिर एक विकेट निकाल पाते हैं की नहीं क्योंकि स्टाइक बोलर है और यहाँ पर हैवाट हरिकंस के लिए वेल्म्यूनिक रिचल प्रिस्टल लगातार कोसिस कर रहा है कि एक और विकेट डिकाला जाए यहां से फिर से एक बार बॉलिंग करता हुआ वेल म्यूनिक सामना करेंगे यहां पर हाँ हमें बॉल को खेल दिया बोलर के सर के उपर से वन मांस आउट फिल्ड स्लो होने के कार्थन हमें बहुत सारी बाउंडरी मिस करना पड़ा है दो रन लेता हुआ कोडनी वेब और इसी दो रनों के साथ स्कोर जो है ग्यारा ओवर पांच गेतों के बाद अठातर रन एक विकेट के लुकसान पर बन चुका है तो भई हमारे साथ जो भाई बने वेएं सभी को भलोंगा और तीन लाइक दूर है यहाँ पर ट्वेंटी लाइक से तो जल्दी से जले बाई ट्वेंटी लाइक पुड़ा कर दे और चैनल प्रत बाद चैनल को सब्सक्राइब जरूर करे दोनों ही बैट्समन का भी कमाल कर खेल खेलता हुआ रोडरी गेज और कॉड़नी वेब यहाँ पर वेल मुनिक की इस बार आंक्री गेंद और इस बार पटकीवी गेंद अच्छी बाउंसर बॉल बॉल सला गया सीधा विकेट की पर के पास है कोई रन नहीं डॉट बॉल होता हुआ 12 ओवर समापत हो चुके है 12 ओवर के बाद मेलबॉन रेनिगर्स का स्कोर जा है वो 79 रन बने है 89 रन बन चुके है एक विकेट के लुकसान पर जी नहीं यहाँ पर वाइड बॉल बहुत लेड डिसीजन आया है आमप्यार का बहुती लेड डिसीजन आमप्यार का इतनी बड़ा लेड डिसीजन और वाइड बॉल का इसारा फिर से एक बार वेल भी हो नहीं किस ओवर की आखरीगे राइट आप ओवर दिविकेट बॉल आता हुआ मेरी लिस्टेम का बॉल बॉल को खेल दिया है डिप बैकवार्ट पॉंट की तरफ है सिंगल लेके यहाँ पर स्टाइक अपने पास रखा है कौट डिव वेब ने और इसी के साथ स्कोर जो है बारा ओवर के बादा सी रन एक विकेट के लुकसान पे अभी भी यहाँ पर 41-42 रनों की जोड़त है इस मैंच में जीत हासिल करने के लिए मेलबॉन रेनेगेट के और डिचल प्रिस्ट कोसिस कर रहे है लगातार कोसिस कर रहे है बॉलिंग पे चेंजेस कर रहे है लगातर कोसिस कर रहा है कि यहाँ पर एक और विकेटर निकाला जाए एक अच्छा नीव खड़ा कर दिया है यहाँ पर दोनों खिलाडियोंने कॉड्नि वेब और रोड्री गेज जो की बैटिंग कर रहा है आपको बता दे रोडनि गेज़ बैटिक करना 28 गिंदों पर 26 रन बना के और कॉड़नी वेब जीनों ने 30 गिंदों पर 28 रन बना के खिल रही है स्टाइक पर है कॉड़नी वेब और सामना करेंगे इस बार नए गिंद भाज जी हाँ हैवाट हरीकंस की नए गिंद भाज आये हैं बॉलिंग डालने के लिए ये लोगों ने भी मॉली स्टैनो जो कि अपना जो यहाँ पर मॉली स्टैनो की बात करें तो अपना दो ओवर कंप्लिट कर चुके ये इनका तिस्रा ओवर है और तिस्री ओवर की पहली गेंद पर यहाँ पर सिंगल लिया है इस ओवर की दूसरी गेंद और राइट आम ओवर दिविकर बॉल करता वार रोडरी गेज को रोडरी गेज ने इस बार बैक पूर में जाके पूल करने की कोसिस बगर बॉल जो है सीधा बल्ले पे लगी और बोलर के पास गई कोई रन नहीं डॉट बॉल होता वा हाड इट करने की कोसिस किया टाइमिंग सही नहीं है यहाँ पर रोडरी गेज का तो फिर से बार बॉलिंग के लिए तयार मॉली स्टैनो राइट आम ओबर देगर पिस बार आगे निकल के आए बोलर के सर के उपर से खेल दिया है बोल को छे रनों के लिए रोडरी गेज की बल्ले से यह चक्का और इसी चक्के के साथ स्कोर जो है 87 रनों तक पहुंच चुका है रोडरी गेज का इस मैच का पहला चक्का 106 की स्टाइक रेट से बैटिंग करता हुआ रोडरी गेज पहुंच चुके है 32 रनों के स्कोर पे और मेलमान रेनेगर्स का स्कोर 87 रन बन चुके है एक विगट के लुक्सान पे मॉली स्ट्रैनो की यही सोवर की चौती गेंती जिस पे छक्का लगाया है बहुती बढ़ी आतरीके से इस बारा आप स्टैम पे बॉल था बॉल को खेल दिया था मीरा आन के तरफ कोई नहीं डॉड़ बॉल होता हुआ 12 ओवर 4 गेंदे हो चुके है 12 ओवर 4 गेंदों के बाद 87 रन एक विकेट के लुकसान पे रोडरी गेज 31 गेंदों पे 32 रनों की स्कोर पे खिल रही है दो चौके और एक छक्के की मदस से इन्होंने 32 रन बढ़ाए है आप देखना होगा कि थोड़ा सा जो है गियार बदलते हुए देखिए कारेंड रन रन रेट जो है वो 6.87 का है और रिक्वार रन रेट बहुत ही कम है 4.77 का फिर से एक बार मॉली स्टैनों बॉलिंग करता हुआ सामना करेंगे रोडरी गेज आउटसाइड दा आप स्टैम बॉल को पीछ हुआ बॉल को बैकपूर्ट में जाके ड्राइब कर दिया लॉंगाउन की तरफ है फिल्टर मॉजूद है हुआ पर वैकार हुआ और उन्होंने अच्छी थ्रो किया है सिंगल भी लेगा और इसी सिंगल के साथ 88 रन एक विकेट के लुक्सान पर बन चुका है अब भी अमाले साथ जो भाई बने वह है सभी को बलुक्त बार लाइक जरू करें और चैनल पर दबार चैनल को सब्सक्राइब जरू करें और यही सोबर की आखरी गेंद है और सामना करेंगे इस बार कॉटनी वे स्ट्रैनो की गेंद का मॉली स्ट्रैनो राइट आम ओबर देगर बॉल आलता है फिर से एक पर फुलल लिंद बॉल था आगे निकल के आए बॉल को खेल दिया है लॉंग ओफ की तरफ फिल्डर मौजूद है दो रन की मांग है मगर यहाँ पर सिंगल लेया है और इसी सिंगल के साथ ओबर की समापती तेरा ओबर कम्प्लिट हो चुके है तेरा ओबर के बाद उनने वे रन बन चुके है 89 रन बन है एक प्रिकेट के लुकसान पे आभी भी मेलबॉन रेनेगेट्स को मैच में जीत हासिल करने के लिए 33 रनों की जोड़ात है जी हाँ 33 रनों की जोड़ात है 42 गेंदों पे तो भई हमारे साथ बने रहे हैं लाइक ज़रूर कीजिए और चैनल पर दो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा बहतरीन मैच होता हुआ यहाँ पर कापी बहतरीन है मैच होता हुआ यहां पर नजल आ रहा है क्योंकि अभी भी साथ ओवर बाकी है 42 गेंदों पे 33 रनों की जोरत है फिर से एक बार वैकर हुआ यह अपना दो ओवर डाले है वैकर हुआ ने साथ की एकोनोमी डेल्ट से बॉलिंग किया है और दो ओवर में 14 रन दे चुके हैं उनको बालिंग पर लाया गया है वैकर हुआ बालिंग डालने के लिए तेयर और सामना करेंगे इस बार कॉर्टनी वेब वैकर हुआ बालिंग करता हुआ राइट आप ओवर दो विकर बाल करता हुआ इस बार थोड़ी से स्लुआर बाल था कट कर दिया है बाल को कदर की दिसाब है सिंगल लेता हुआ और इसी सिंगल के साथ है 90 रन बन बन चुके हैं यहाँ पर मेल बॉन्ड रेनेगर्स की तो भई आप लोग जिन्होंने अभी तक लाइक नहीं किया इस बार रोड़ी गेज है सामने रोड़ी गेज बॉल को खेल दिया है हल्के बैटो से कवर की दिसाब में कोई रन नहीं डॉड बॉल गैप निकालने में कामिया भी नहीं मिला है यहाँ पर रोड़ी गेज को रोड़ी गेज जो की 33 रनों की स्कोर पे खेल रही है 90 रन बन चुके हैं अभी भी यहां से 31-32 रनों की जोर आता है 40 गेदों पे रोड़ी गेज आई स्टाइक पे सामना करेंगे वैकर रुआ की गेद का तो भई आपको क्या लगता है कॉमेंट करका में ज़रूर बताए फिर सिक बार भैकर वकी गेंद इस बार लेंद बॉल था हाँ में खेल दिया है बॉल को लॉग ओन की दिसा में और यहां पर बहुत ही बैतर इन विकेट निकालता हुआ लॉग ओन पर फिल्डर मौजो थे और यहां पर कैच लिया है मुझे लगता है डू परेज ने कैच लिया है देखना होगा की फिल्डर कौन है क्यूंकि यहां पर कैच आउट होता हुआ रोडरी गेज दूसरा विकेड जिस विकेड का तलास था यहाँ पर रिचल प्रिस्ट को वही विकेड निकाल लिया है यहाँ पर वैकार रुआ ने वैकर हुआ की गेंदी लेंद बॉल था खेल दिया था इस बार लोंग ओन की तराफ पर लोंग ओन पर फिल्डर खड़ेते कैच ले लिया है रोड्री गेज तैंटीस रन बना के आउट होता हुआ बहुत ही उंदा खेला है आज यहां पर रोड्री गेज ने नबबे पे दोर यहां पर मेलबॉंट रेनेगेट्स का स्कोर हर्मन पीत कौर जी हां इंडियान टी ट्वेंटी क्रिकेट टीम का कप्तान और यहां पर आज खेल रही है मेलबॉंट रेनेगेट्स के लिए तो बहतरीन मैच होता हुआ बहतरीन मैच होता हुआ वही तो लाइक जरू कीज़े और चैनल प्रतबे चैनल को सब्सक्राइब जरू कीज़ेगा 116 की स्टाइक रेट से बैटिंग करते है WBBL केरियर में इनका 64 64 रन हैस्ट है और बिलबॉंट रेनेगर्स के लिए ये पहला मैच है तो फिर से एक बार राइट आम अबर दो विकर बॉल करता हुआ इस बार ओ स्लोर बॉल जाला था कॉटनी वेब को कोई रन नहीं डॉट बॉल होता हुआ थोड़ा से जो विकर गिर जाने के बाद एक दो ओबर जो है थोड़ा सा धीमा जरूर हो जाता है अब देखना होगा कि यहां पर से कितने रन कितनी जल्दी यहां पर से स्कोर को चेस करते है कॉटनी वेब सामना करेंगे इस बार वैकर हुआ की गेंद का कॉटनी वेब वैकर हुआ की गेंद और पॉइंट में फिल्डर खड़े थे असान सा कैच लेता हुआ और यहाँ पर लगाता दो विकेटर बहुत जल्द गिर गे चुके है कॉटनी वेब 35 गेंदो पे 31 दन बना के वैकार रुआ का सिकार बने और इसी के साथ तिस्रा विकेटर मेलबॉर्न रेनेगेट सोमन का तिस्रा विकेटर गिर चुका है कॉटनी वेब के रूप में और इस कैच लिया है रूथ जॉन्स्टन ने कैच लिया है जिन्होंने अच्छी परफॉर्म किया था और इसी के साथ तिस्रा विकेटर गिरता हुआ नबे पे तीन हो चुके है पंद तेरा ओबर पार्च गेदो के बाद अब आगे आने वाले खिलाडी कौन है देखना होगा भई मुझे लगता है कि बहुत सारे खिलाडी है एवलिन जोन्स आये है जी हाँ एवलिन जोन्स आये है नहे खिलाडी तो भई हमारे साथ बने रही है लाइक कर जरूर कीजिए और चैनल पर दबाद चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए गा एबलीन जोन्स जोकी डाएं हाथ के खिला रही है बाएं हाथ से बल्ले बाजी करते हैं और सामना करेंगे इस बार वैकार रुआ की गेंद का जी का तो भई और तीन लाइक दूरेट 20 लाइक से तो जल्दी से जल्दी भई लाइक करो और चैनल परदबाच चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेगा तो भई बने रही है लाइक जरूर कीजिए और चैनल परदबाच चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा मिल्बॉर्ण रेनेगर्स ओमन को अभी भी 32 रनों की ज़रूरत है 36 गिंदों पे लगाता दो विकेट गिट जाने के बाद थोड़ा सा अगर मैच पे वापसी कर सकते हैं क्या नहीं देखना होगा क्योंकि यहाँ पर मिल्बॉर्ण रेनेगर्स को अभी 32 रनों की ज़रूरत है तो भाई और 3 लाइक दूर है यहाँ पर 20 लाइक तक पहुचने के लिए तो भाई आप लोग जल्दी से जल्दी 20 लाइक तक पहुचा दे देखते हैं कौन भाइओ है जो कि मुझे जल्दी जल्दी 20 लाइक तक पहुचाते है और शुरू होने से पहले याँ पर 20 लाइक कर दे तेंक्यू सो मुच भाई लाइक करो और सपोर्ट करो भाई को तेंक्यू सो मुच भाई जुड़े हुए हैं, कॉमेंट करके बताइए यहां पर लाइक जरूर कड़े हर्मन पित कॉर फिर से बार सामना करेंगे निकोला कैरी की गेंट का निकोला कैरी डाइने हाथ के खिलारी को ओवर दो गेंट बॉल करता वा इस बार पट के भी गेंटी, पैट बेंगी जोड़ता रेपील, मगर थोड़ा सा आगे निकल के आये थे, इसलिए थोड़ा सा बच गये है, यहां पर खुसकिस्मत रहे यहां पर हर्मन पित कॉर थोड़ा सा उचाल था बॉल पे और उसी के चलते यहां पर आमप्यार ने दिखा भी दिया कि भाई थोड़ा सा उपर की तरफ बॉल है फर्न फूट में लगा था तो कोई दिक्कत नहीं है यहां पर हर्मन पित कॉर को तो चलिए भाई, लाइक जरू करें और चैनल पर तरफ चैनल को सब्सक्राइब जरू करें और दो लाइक दूर है यहां पर 20 लाइक से तो जल्दी से जल्दी भाई 20 लाइक तक पहुचा दे इस ओबर की चौती गेर राइट आम अबर दो गेर इस बार लेक स्टेम पे बॉल पीछ भी गें थी यहां पर क्या कमाल करती है क्यों अभी भी इस ओबर में दो गेंदे बाकी है इस ओबर में अभी भी दो गेंदे बाकी है तो भाई लाइक जरू करो और दो लाइक दूर है यहां पर 20 लाइक से तो जल्दी से जल्दी भाई देखते हैं कौन भाई है कि जल्दी से जल्दी हमें 20 लाइक तक पहुचाता है एवलीन जोन्स सामना करेंगे निकोला कैरी की गेंद का तो चलिए भाई देखते हैं बने रहे हैं लाइक ज़रूर कीजिए और चैनल प्रदबर चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा बैतर इने मैच होता हुआ तैंक्योस सो मच बाई लाइक करके सपोर्ट करने के लिए 15 puzzle में स्रिफ एक रणा है बाई स्रीफ एक रणा है निकोला कैरी ने काफी टाईट गिंद बाजी किया है यहां पर और तीन ओवर में स्रीम निकोला कैरी20 रन दिया इस ओवर में स्रिफ एक रणा है और मेलबॉर्ण रेनेगर्स ओमेंस का स्कोर 15 ओबर के बाद 91 रन बने हैं 3 विकेट के लुकसार पे तो भई हमारे साथ जो भई बने हैं सभी को बलूँगा और एक लाइक दूर है यहां पर 20 लाइक से जल्दी से जली बाद 20 लाइक पूरा कर दे और चैनल पर चैनल को सबस्काइब जरूर कर ले भई काफी बहतरी ने मैच होता हूँ यहां पर नजर आ रहा है तो भई जिनोंने अभी तक लाइक नहीं किया भई सभी को बलूँगा लाइक करो और चैनल पर चैनल को सबस्काइब जरूर कर लो यहां पर फिर से बार बॉलिंग पर तब्दिली किया है में समित जिनोंने पहली ओबर में 7 रन दियते हैं में समित ने उनको बॉलिंग पर बुलाया गया है में समित के अगर बात करें तो बिग बैस लीग में इनका जो एडिलेट स्टाइकर के खिलाब दोजार इकीस में सिर्फ एक विकेट था और उसके बाद हेवाट हेरिकन्स की तरफ से बॉलिंग करता हुआ एमे जोन्स एमे समित कोई रन नहीं डॉट बॉल होता हुआ पहली गेंद हर्बन पीत कॉर्ड थोड़ा सा धीमा खिल रहा है भाई पोड़ी सी स्लो खिल रहा है आप जोरत नहीं है आपके पास विकेट है रन भी कम है तो अच्या खासा खिलो तिस एक बार राइट अब अबर देगे तरफ स्वीप कर दिया है बॉल को डीप स्कॉयल लेक की तरफ सिंगल लेता हुआ और इस सिंगल के साथ स्कूर जो है दिरे दिरे बनता हुआ बिरानवे रन तीन विकेट के लुक्सान पे एवल तो भाई लाइक जरू कड़े है लाइक का मतलब बता है सपोर्ट सपोर्ट हमें जरू कड़े है और चैनल पर दो चैनल को सब्सक्राइब जरू कड़े लगातार दो विकेट गिर जाने के बाद है मैच थोड़ा सा फस्ता हुआ नजार आ रहा है जिस तरीके से जिस अंदाज से मिलबॉन रेनेगेट्स की दोनों बैट्समन हर्मन पित को और एवलिन जोन्स बैटिंग कर रहा है लगता है कि यहाँ पर थोड़ी सी स्कोर जो है 96 रनों तक पहुंच चुका है 15 ओबर 4 गिंदों के बाद तो भाई बने रही है थेंकियो सो मच भाई लाइक करके सब्पोर्ट करने के लिए इसी तरह 26 गिंदों पर अभी 26 रनों की जोरत है भाई हमें 20 लाइक तक पहुंचाने के लिए बहुत बहुत थेंक्य फिर से एक बार बॉलिंग करता हुआ एमे इसमीथ इस ओबर की अगली गेंद राइट आम ओबर देगर बॉलर के बालता हुआ इस बार बैक पूर्ट में के बाल को ड्राइब कर दिया सीधा बोलर के हाथ बे कोई रन नहीं डॉड़ बाल होता हुआ यह आखरी बॉल है इस ओबर का और सामना करेंगे फिर से एक बार एवलीन जोन्स एवी जोन्स सामना करेंगे इस ओबर की आखरी गेंद का राइट आम ओबर देविकेट बॉल करता हुआ इस बार बैकपूर्ट में कैए कट करने की कोशीज, हाँ में रीचा गोश ने कोई गलती नहीं की, चौता विकेट गिरता हुआ, एवीन जोन्स का, एमी स्मीथ ने यहाँ पर बॉल किया था, आउटसाइड दॉपस्टेम, कट किया था, पॉइंड में रीचा गोश खड़े और यहाँ पर कोई गलती नहीं की, एक सान सा कैच लेने में, और इसी के साथ चौता विकेट गिरता हुआ, मेलबॉन रेनेगेट्स का, 96 पर यहाँ पर चार विकेट आउट होता हुआ, 96 पर चार विकेट, कहाँ एक टाइम लग रहा था, कि आसानी से जीत हासिल कर लेगा, मेलबॉन रेनेगेट्स, मगर 16 उबर आते आते, मेलबॉन रेनेगेट्स का, चार विकेट गिर चुका है, वो भी 96 रनों के, अब यहाँ से अभी भी 24 गेदों पर 26 रनों की जोरत है, मेलबॉन रेनेगेट्स को इस मैंच में जीत हासिल करने के लिए, जोर्जिया वेर हम आ है, 54 इनके हाइस्ट स्कोर है, तो भाई, लाइक का मनलब बता है, सपोर्ट, सपोर्ट हमें जरूर करे, और चैनल प्रतबाद चैनल को सब्सक्राइब पर जरूर करे, हर्मन पितकोर है स्टाइक पे, और नए बोलर देखना होगा की बॉलिंग करने कौन आते हैं, क्यूंकि छे गेंद बाज यूज कर चुकी है, रिचल प्रिस्ट, और कामे अभी भी मिली है, छे गेंद बाज यूज करने का, पहली गेंद और यहाँ पर डिप स्कॉयल लेक की तरफ खेल दिया है, दो रन अरम से मिलता हुआ, और इसी दो रनों के साथ स्कोर जो है, अठानवे रन बन चुका है, 16 ओवर एक गेंदो के बाद, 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 16 ओव तेढ़ ले सकते थे मगर दो रन नहीं लिये सिंगेलन लिया है और 22 रनों की अभी भी जरूरत है इस मैच में जीत असल करने के लिए मॉली इस ट्रेण ओ जाते हैं सिंगेल का अभी बहुत लूरत है अगर सिंगेल लेते रहेंगे तो रन बनते जाएंगे विकेड लेने होंगे या पर हैवार हैरकन्स को इस बार आप स्राइट में बॉल था बॉल को खेल दिया है लोंग ओन के तरफ एक ही रन मी लेगा लगाता और सिंगल लेके स्ट्राइक को रोटेट करते रहे दोनों ही बैट्समैन 22 रनों की जोरत है 21 गेदो पे आपको क्या लगता है कि यह मैच तो मुझे लगता है कि मिल्बॉन रेनेगेट्स जीच सकता है मगर यहां से एक और विकेड गिरेगा क्या इस जगे पे और एक विकेड गिर जाता है तो मज़ा आ जाएगा यहां पर सिंगल लेता हुआ फिर से एक बार 101 रन बन चुके हैं चार विकेट के लुक्सान पे मेलबॉन रेनेगेट्स का बई या पर बीस गेंदों पे 21 रनों की ज़र्ण होता है जॉर्जिया वेरहम वेरहम बैटिंग करने के लिए तैयार और सामना करने के इस बार मॉली स्ट्रैनो की गेंद का डाइने हाथ के किलारी को ओबर दो विकेट बॉल करता हुआ मॉली स्ट्रैनो इस बार तो आपसराम साइड में पीछ वी गेंद बैट का किनारा लिया बॉल चला गया पॉइंट की तरफ रीचा गोज ने बॉल को फिल्ट किया है कोई रन नहीं में लगा डॉट बॉल होता हुआ अच्छी फिल्डिंग सजाई है एक पॉइंट रखा है बैकवाड पॉइंट रखा है कवर रखा है एक्स्टर कवर और मिड ओफ पाँच फिल्डर रखाय गया है यहाँ पाड आपसाइड में वहर हम के लिए सिंगल लेता हुआ और इसे सिंगल के साथ सत्रा होवर की समापती पे 102 रन बने है चार्ड विकेट के लुकसान पे 18 गेंदों पे अभी भी 20 रनों की जोड़त है मेलबॉंड रिनेगेट्स को इस मैच में जीत हासिल करने के लिए तो भाई हमारे साथ बने रहे हैं लाइक जरूर कीजिए और चैनल पर दो चैनल को सबस्क्राइब जरूर कीजिएगा एक अच्छा खासा मैच चल रहा था और 15 ओवर के बाद जब लगा था दो विकेट गिर चुके है उसके बाद से यहाँ पर मैच का रन की गती जो है वो कम हो चुका है अभी भी तीन ओवर वाकिया और तीन ओवर में कितने रन बनते हैं यह देखना होगा तो कमेंट कीजिए और रिचल प्रिस्ट अच्छी कप्तानी करते हुए यहाँ पर वैका रुआ है बॉलिंग डालने के लिए पहली गेंद फूला लेंद बॉल था मिडिलिस्ट्रम का बॉल खेल दिया है लोग अउन की तरफ दोर के बॉल को फिल्ड करेंगे एक ही रन भी लेगा और इसी एक रन के साथ एक सो तीन बन बने है सत्रा ओबर एक गेदो के बाद इस बार हर्मन पीत कौर सामना करेंगे वैका रुआ की गेंद का तो भाई हमारे साथ बने रहे हैं लाइक जरूर कीजिए और चैनल पर दो बार चैनल को सब्सक्राइब है जरूर कीजिएगा फिर से एक बार बॉलिंग करता हुआ वैकार हुआ राइट डाम ओबर दो विकेट बाल लाता हुआ फुला लेंद बॉल बॉल को स्टेट बैट से ड्राइब कर दिया है बॉल चला गया कवर की बगल से चार रन जी यहां पर आकरी मोमेंट पर बहुत रोक दिया गया है तीन रन तो अराम से मिलने चाहिए नहीं दो रन मिले है भाई यहां पर दो रन मिले है और इसी दो रनों के साथ इसकोर जाए 105 रन 4 विकेट के लुकसान पर अभी भी 17 रनों की जोड़त है 16 गेदो पर अच्छा गैब में खेला हुआ सोट था फिल्डर जो थे वो बहुत दूर तक दोड़े थे मगर आकरी का रेजल्ट अच्छा हुआ अब देखा जा रहा है कि चौका है कि नहीं आकरी मोमेंट पर यह बॉल को रोका था फिर से गबर वैकर हुआ बॉलिंग करणे के लिए तैयार और सामने है हर्मन पितकोर आट रनों की स्कोल पर खेल रही है साबना करेंगे इस ओबर की अगली गेंद का वैकर हुआ बॉलिंग करता हुआ राइट आम ओबर दुविकर बॉल डलता हुआ राइट आम ओबर दुविकर बॉल डलता हुआ फुल अलिंग बॉल था अच्छी और कर डलने की गोसिस मगर बॉल चला गया रीचा गोस के पास कोई रण नहीं डॉस्ट बॉल होता हुआ यहाँ पर क्रियेटिव आनंद लाइव कहरा है यहाँ पर क्रियेटिव आनंद जी हमारे साथ जूर चुके है और हमारे साथ बने रही है लाइक जरूर कीजिए और चैनल प्रतबाई चैनल को सब्सकाइब जरूर कीजिएगा इस से मैच के बाद टॉस होगा भाई सेम ग्राउंड पर मैच खेला जाएगा तो टॉस अभी तक नहीं हुआ है और मैच खतम होगा इसके बाद टॉस होगा अभी तक मैच का टॉस नहीं हुआ है सिडनी ठंडर ओमेंस और अडिलेट स्ट्राइकर्स के बीच नेक्स्ट मैच जो खेला जाएगा उसका टॉस अभी तक नहीं हुआ है और टॉस सेम ग्राउंड पे खेला जाएगा तो टॉस जो है मुझे लगता है कि यहाँ पर मैच के बाद ही टॉस होगा थैंक यू सो मज़ बैल लाइक करके सपोर्ट करने के लिए अस बैल वैकड़ों की गेंद स्लो यूर का डालाता बॉल को खेल दिया है बाल तक जाएगा ज़रूर थैंक यू सो मज़ बैल लाइक करके सपोर्ट करने के लिए इसी तरह लाइक करो और सपोर्ट करो भाई को हर्मन पित कॉर्ड जो की 9 रनों पी स्कोर पे खेल रही है सामना करेंगे इस बार वैकर हुआ की गेंद का ये दूसरा मैच है WBBL 2021 का इस बार फुल टॉस में बाल को खेल दिया है डीप स्कोर लेक की तरह आखरी बाल पे भी सिंगेल लिया है और स्कोर को 108 रनों तक पहुचाया है हर्मन पित कॉर्ड ने हर्मन पित कॉर्ड दस रनों की स्कोर पे खेल रही है और वेर हम 4 रन बना के खेल रही है 108 रन बने है 4 विकेटर लुकसान पे अभी भी 2 ओवर बाकी है मैच के और 12 घेंदों पे अभी भी 14 रनों की जोड़त है इस मैच में जीत हासिल करने के लिए तो भई हमारे सार्ट बने रही है लाइक ज़रूर कीजिए और चैनल प्रदबाच चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा बैतरी ने मैच होता हुआ तो बने रही है भाई यहाँ पर लाइक ज़रूर कीजिए और चैनल प्रदबाच चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा चे गेंद बाज यहां पर हैवर्ड हरिकेंज की तरफ से यूज किये गये हैं मुलानी, स्मीट, निकोला कैरी निकोला कैरी का एक ओबर बाकी है भी भी वैकर हुआ और वेल मिनिक दोनों ने चाचार ओबर डाल दिये हैं और स्टैनों ने भी चार ओबर डाले हैं अब देखना होगा कि बॉलिंग पे निकोला कैरी आए बॉलिंग डालने के लिए क्रियेटिव आनंद लाइब जी हमारे साथ जूर चुके हैं और थेंक्यू सो मज़ जूरने के लिए लाइक ज़रू करे और चैनल प्रता बाइब चैनल को सब्सक्राइब ज़रू करे दो बर बाकी है हर्मन पीद कॉर है स्टाइक पे हर्मन पीद कॉर के सामने है निकोला कैरी बॉलिंग पे 12 गेंदो पे 14 रनों की ज़रूरत है 12 गेंदो पे 14 रनों की ज़रूरत है इस मैच में जीत हासिल करने के लिए क्या लगता है भाई अपको क्या इस मैच में ये आखरी बॉल तो जावेगा जरूर हर्मन पितकोर एक अच्छे आल राउंडर है और बैटिंग करता हुआ निकोला कैरी बॉलिंग राइड आप ओवर दुगेट और इस बाद विकट कीपर के पीछे से खेल दिया है पहली गेंद बॉल चला गया है फाइन लेक की तरह आउट फिल्ट स्लो होने के कारण यहापर बॉल की गती कम होता हुआ दो रन मिले है और इसी दो रनो के साथ स्कोर जो है 110 रन बने है चार विकेट के लुकसान पे अभी भी 11 गेंदों पे 12 रनों की जोरत है 11 गेंदों पे 12 रनों की जोरत है मैच बहुत एक्साइटिंग हो चुका है फिर से एक बान निकॉला कैडी बॉलिंग करने के लिए तैयार इस ओबर की अगली गेंद और सामना करेंगे हर्मन पितकॉर राइट आप ओबर दो विकेट बॉल डालता हुआ हर्मन पितकॉर को हर्मन पितकॉर हाँ में खेलने की कोशिए बॉल चला गया लॉन की तरफ फिल्टर मौजूद है बॉल को रोकने के लिए एक ही रन मिलेगा और इसी एक रन के साथ स्कोर जो है धीरे धीरे बढ़ता हुआ 111 रन 11 रनों की जोर्वत है अभी 11 रनों की जोर्वत है अभी इस मैच में जीत हासिल करने के लिए 10 गेंदों पे WBBL का यह दूसरा मैच है जो की खेला जा रहा है है वाट ठाय हेरकंस ओमेंज और अडिलेट यह पर मेलबांड रेनेगेट्स के बीच दूसरा मैच सिद्नी ठंडर अडिलेट स्टाइकर्स के बीच खेला जाएगा एक बज़ के 35 मिनिट पे और उस मैच का अभी भी टॉस नहीं हुआ है क्योंकि मैच अभी भी चल रही है यहाँ पर टॉस होने का टूरंट अपडेट आपको मिच जाएगा यह पीच जो है थोड़ा सा स्लो पीच है इसी पीच पे खेला जाएगा वो मैच तो हमारे साथ 27 भाई जूर चुका है यहाँ पर दस गेदों पे दिगना होगा बने रही है भाई लाइक जरूर कीजिए और चैनल प्रतम चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा हमारे साथ बहुत सारे भाई जूर चुके है सब भाईयों को मैं बहूंगा हमारे साथ जूरने के लिए तो इसके चलते आमपेयार ने मैच को थोड़ा बक्त के लिए रोक दिया है तो भाई बने रही हमारे साथ लाइक के जरूर कीजिए और चैनल प्रतवाइब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीज़ेगा यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि 112 रन बने हैं और ऐसे तो 11 रनों की जोड़ात है 10 गेंदों पे 10 गेंदों पे 11 रनों की जोड़ात है भई तो भई हमारे साथ जो भाई बने हुए हैं प्रतवाइब चैनल को सब्सक्राइब करो फिर से एक बार बॉलिंग करता हुआ निकोला कैरी राइट आप ओवर दविकर बॉल करता हुआ इस बार सिंगल लेकर स्टाइक हर्मन पित कौर को दिया है और इसी सिंगल के साथ स्कोर जो है दीरे दीरे बरता हुआ इस बार रन अठारा ओवर तीन गेदो के बाद हर्मन पित कौर ग्यार रनों की स्कोर पे खेल ले है और दस रनों की जोरत है नो गेदो पे आक्री बॉल तक इस मैच को ले जाने का कोशिस है तो बढ़िए पाडनर सिब है इन दोनोंके बीच अगर बात करें तो 16 रनों की पाडनर सिब इन दोनों के बीच बन चुकी है भी चलिए देखता है फिर से बार बालिंग करता हो है निकॉला कालीए हाँ में खेल दिया हर्मन पित कौर ने इस बार डिम्बिड विकेट के उपर से 6 रनों के लिए काफी बारा सौट या पार हर्मन पित कॉर द्वारा और इसी छक्के के साथ स्कोर जो है 118 रन 4 विकेट के लुक्सान पे अब स्रिप्स 4 रनों की ज़ुरत है हर्मन पित कॉर 17 रनों की स्कोर पे काफी बढ़्या बैटिंग करता हुआ अब येसी निंग्स का ये पहला चका था हर्मन पित कॉर का 113 की स्टाइक रेट से बैटिंग करता वा हर्मन पित कॉर 15 गेंदों पे 17 रन बना चुकी है अब हुद दो गेंदे बाकी है इस ओबर में 8 गेंदों पे निकोला केरी बॉलिंग करने के लिए तैया राइट आप और दो गिल बॉल डालता हुआ इस बार हर्मन पितकौर को इस बार खेल दियाए भॉल को और बॉल को कवर के ऊपर से बॉल चला गया ह। दो रनत वो और आम से मिल जाевेंगे जी आं यापा दो रनत वो आलाम से मिल जाएंगे हर्मन पीद कॉर को और इसी दो रनों के साथ स्कोर जो है 노력 सो बीशर रनों तक होच चुका है अब दो रनों की जोड़त है मैच में जीथ हासिल करने के लिए अब पैंवा साथ बने रेया लाइक जरूर कीजिए और चैनल प्रतमाच चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा बैतरीन मैच होता हुआ बने रेया बाई आखरी बॉल है इस ओबर का इसके बाद और एक ओबर है और अर्मन पितकोर स्लूर बॉल था यह और काट डाली थी बॉल को खेल दिया स्कोर लेवेल कर चुका है 19 ओबर के बाद 121 के चार बिकट कर लुकसान पर स्कोर लेवेल हो चुका है अब देखना होगा यहाँ इस पहली गेंज पर जीत आती है या दूसरी गेंज पर बाद जीनों ने अभी तक लाइक कर नहीं किए बाद सभी कबने के लाइक ज़रू करें और चैनल पर लडों को सब्सक्राइब ज़रू करें स्कोर लेवल हो चुका है अब देखना होगा कि पहली गेम पर जीत आते है यह पहला जीत है या पर मिलबॉंट रेनेगर्स का है वाट हैरीकेंस के खिलाब दोजार इकीस डाबलू बीवेल में यह दूसरा मैच बहुत ही अच्छा रहा मगर लोई स्कोरिंग गेम था अब देखना होगा कि सिगेंड मैच जो है एडिलेट स्ट्राइकर और सिड्नी ठंडर के साथ उस मैच में क्या होगा तो भाई हमारे साथ बने रहे हैं लाइक जरूर कीजिए और चैनल पर देखने चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और फिर सकते बालिंग करने के लिए था यार इस ओबर के अगली के राइट आम ओबर देखेट बाल करता हुआ इस बार ओफ स्टेम पे बाल बाल को ज रन की जरूरत है सारे फिल्डर जो है तीस कज के तायरी के अंदर आया है सिर्फ दो फिल्डर बाहर रखा गया है राइट आम ओबर देखेट बॉल करता हुआ यहां पर जीत हासिल किया है मेलबॉर्न रेनेगर्स ने बहुत इंदा मैच था यह और आज मैच था मेलबॉर्न रेनेगर्स आउमेंस और हैवाट हैरिकंस के बीच हैवाट हैरिकंस ने पोथो पहले टॉस जीता टॉस जीतने के बाद यहां पर बैटिंग करने का फैसला कि और बैटिंग करते हुए एक 121 का 21 स्कोर ख़़ा किया था मगर उसके जवाब में यहां पर जबर्दस्त जीत हासिल किया है सोफिया मॉलिनेक्स और रोडरी गेज जबर्दस स्टार्टिंग किया था जब आउट हुए सोफिया मॉलिनेक्स रन उट हुए ते रीचा गोस ने रन उट किया था उसके बाद कॉड़नी वेब आए और कॉड़नी वेब ने 31 रन बनाए और दोनों के बीच अच्छी साजेदारी 90 रनों तक दोनों ही बैट करते रहे और जब यहां पर रोडरी गेज आउट हुए तब तब 13 और 3 गेंद हो चुके थे 13 और 3 गेंद हो पर 90 रन बन गहे थे और दूसरा विकेट रोडरी गेज आउट हुए रोड़ी गेज के बाद उसी ओबर में और विकर गया कॉटनी वेव का और कॉटनी वेव आउट हुए 31 रन की स्कोर पे हर्मन पित कॉर 20 रन 18 गिंदों पे 20 रन बनाके बैटिंग कर रहे थे तो भई हमारे साथ बने रहें और को सब्सक्राइब जरूर कीजेगा